Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ के physics का प्रकाश का सेकंड पार्ट। आपने फर्स्ट पार्ट में परावर्तन पढ़ा और सेकंड पार्ट में हम आपको पढ़ाएंगे अपवर्तन। तो मैं समझता हूं आप सभी परावर्तन का क्लास बहुत अच्छे से कंप्लीट कर चुके होंगे, पूरी तैयारी कर चुके होंगे, क्योंकि प्रकाश का जो बेसिक नेचर है, उसका जो गुण है, वो हम परावर्तन से समझते हैं और पूरे उसी कॉन्सेप्ट पर फिर हम अपवर्तन को समझते हैं। तो आज हम अपवर्तन का क्लास स्टार्ट करते हैं और ये जो अपवर्तन का हमारा कॉन्सेप्ट है वो पूरा परावर्तन के कॉन्सेप्ट पर ही है। प्रकाश का जो नेचर है, प्रकाश में जिस प्रकार की प्रवृत्ति होती है, सब का सब वही होगा जो आपने परावर्तन में पढ़ा है। तो देखिए, सबसे पहले हम देखें कि प्रकाश में अपवर्तन की घटना क्या है, हम किसे अपवर्तन कहते हैं। प्रकाश में अपवर्तन की घटना से क्या मतलब है, ये हमको सबसे पहले समझना है। परावर्तन में हमने क्या देखा कि प्रकाश के किरणों का किसी सरफेस से, किसी सतह से टकराना और उसी माध्यम में वापस लौट जाने की घटना को हम क्या कहते हैं, परावर्तन कहते हैं। किंतु अपवर्तन में क्या होता है कि प्रकाश की किरणें जब किसी एक माध्यम से चल के आती हैं और किसी दूसरे पारदर्शी माध्यम में प्रवेश करती हैं, यहाँ पर दूसरे माध्यम का पारदर्शी होना जरूरी है, पहला तो पारदर्शी रहेगा ही, तो एक पारदर्शी माध्यम से चलकर किसी दूसरे पारदर्शी माध्यम में प्रवेश करती हैं तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती हैं। मतलब जिस रास्ते पर वो जाते रहती हैं उस रास्ते को छोड़ के वो किसी दूसरे रास्ते पर चले जाती है और इस घटना को हम क्या कहते हैं, अपवर्तन कहते हैं। इस प्रकार से हमने यहाँ पर स्लाइड में इसका डेफिनेशन भी लिखा हुआ है। जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने पथ से विचलित हो जाती है, इसे प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। अब हम यहाँ पर एक फिगर बना के इसको समझते हैं कि वास्तव में भाई इस तरह की घटना किस तरह से होती है। देखो, तो मान लो मैं नेक्स्ट स्लाइड पर आपको इसको समझा रहा हूं। देखो, मान लो ये कोई ग्लास का, कांच का एक टुकड़ा है, मान लो ग्लास का स्लैब है, कांच का गुटका है ये, और इस कांच के गुटके पर हमने एक प्रकाश की किरण आपतित किया। सपोज हमने इसमें एक प्रकाश किरण आपतित किया ये, तो जब हम यहाँ पर प्रकाश की किरण आपतित करते हैं तो उस बिंदु पर खींचते हैं हम एक अभिलंब। इस बिंदु पर हम एक अभिलंब खींचते हैं। ये अभिलंब है जो मैंने आपको ये डॉटेड लाइन से बनाया, ये यहाँ पर खींचा गया अभिलंब है। अब ये जो प्रकाश की किरण है जब उस माध्यम से आती है इस दूसरे माध्यम में जाती है तो यहाँ पर ये क्या है, अपने मार्ग से हट जाती है, अभिलंब की ओर मुड़ती हुई चली जाती है। ये इस तरह से इधर चली गई। यदि मैं यहाँ पर एक और अभिलंब खींच दूँ, अब यहाँ पर मैं एक और अभिलंब खींच दूँ इस तरह से, तो अब यहाँ से जब ये हटती है तो फिर क्या है, ये फिर अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, इस तरह से चली जाती है ये। और वास्तव में इसका जो मार्ग था, इसका जो वास्तविक मार्ग था वो एक्चुअल में क्या था, ये था।
ये इसका वास्तविक मार्ग था। इस प्रकार से इसमें घटना होती। अब यहाँ पर हमको समझना है कि कौन सा कोण कौन क्या है, इसको हमको समझना है। ये आपतित किरण है, ये जो देख रहे हो ये आपतित किरण है। जो हमने ऊपर में माध्यम लिखा हुआ है, यह माध्यम सपोज एयर है माने हवा है, और ये कांच है, ये सपोज ग्लास है। और एयर क्या है, यहाँ पर विरल माध्यम है, ये विरल माध्यम है, और ग्लास क्या है, उसकी तुलना में सघन माध्यम है। विरल माध्यम और सघन माध्यम का मतलब क्या होता है? विरल माध्यम का मतलब होता है ऐसा पारदर्शी माध्यम जिसमें माध्यम के जो कण हैं वो दूर दूर होते हैं, जैसे हवा है और कांच है तो कांच में जो माध्यम के कण हैं, कांच के जो पार्टिकल्स हैं, ग्लास के जो पार्टिकल्स हैं पास पास होते हैं तो सघन होता है। तो जब किसी माध्यम के जो डेंसिटी है कहना चाहिए, उसका जो घनत्व है वो क्या हो, कम हो, मतलब अणु उसके दूर दूर हो तो विरल माध्यम होता है, पास पास हो तो सघन माध्यम होता है। इस प्रकार से तो जब ये आपतित किरण है, ये जो किरण है आपतित किरण है, ये आपतित किरण जब यहाँ पर आपतित होती है तो ये जो अभिलंब आप देख रहे हो वो अभिलंब की ओर झुकती हुई चली जाती है, इसलिए ये अभिलंब की ओर चली गई। अब यहाँ से फिर हम क्या करें, एक अभिलंब खींचें तो अभिलंब से दूर हटती हुई चली जाती है। तो यहाँ पर ये जो कोण है ये आपतन कोण कहलाता है, मतलब आपतित किरण और अभिलंब के बीच का जो कोण है, आपतित किरण और अभिलंब के बीच का जो कोण है उसको हम आपतन कोण कहते हैं। ये है आपतित किरण, इसको हम आपतित किरण कहेंगे। और ये क्या है, लंब है, यहाँ पर लंब या अभिलंब कह सकते हैं, ठीक है। और ये क्या है, अपवर्तित किरण है, इसको निर्गत किरण कहा जाता है। जब पुनः वह उसी माध्यम में वापस लौट जाती है जिसमें से आई थी उसको निर्गत किरण कहा जाता है। और ये क्या है, यहाँ पर अपवर्तित किरण है, अपवर्तित किरण है। तो ये आपतन हो गया, आपतन कोण आई हो गया। अब यहाँ पर देखो ये जो कोण है, ये अभिलंब के साथ में बनाया गया ये जो कोण है, इसको हम आर से प्रदर्शित करते हैं। और आर यहाँ पर क्या है, अपवर्तन कोण है। आर यहाँ पर अपवर्तन कोण है, फिर ये आपतन कोण हो जाएगा और ये निर्गत कोण हो जाएगा। इसको मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूंगा। इस प्रकार से देखो, जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से चल के दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने वास्तविक पथ से, वास्तव में इसका वास्तविक पथ यह था जो हमने डॉटेड लाइन से शो किया है यहाँ पर, ये उसका वास्तविक पथ था, लेकिन वह अपने वास्तविक पथ से हट के किसी दूसरे पथ पर चले जाती है। इसको हम क्या कहते हैं, प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। अब आगे हम इसको समझेंगे कि इसमें आई और आर के बीच में क्या संबंध होता है, इसके नियम क्या होते हैं, इनके सभी कॉन्सेप्ट को अपन वन बाय वन एक्सप्लेन करेंगे। एक बात आप ध्यान रखना कि टेंथ क्लास में जो आप ये टॉपिक पढ़ रहे हो आपको ट्वेल्थ क्लास में दोबारा पढ़ना है। जिन लोग आगे साइंस लेके पढ़ाई करेंगे, जो maths या साइंस लेंगे, वो इसको दोबारा पढ़ेंगे। इसलिए इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है इस क्लास से ही बहुत अच्छे से क्लियर रहना चाहिए। यदि आप टेंथ क्लास में इसको अच्छे से नहीं पढ़ते हो तो आगे ट्वेल्थ में आपको परेशानी होगी, और इवन जब आप आगे चल के आईआईटी नीट का प्रिपरेशन करोगे तो तब तो बहुत ज़्यादा परेशानी होने वाली है।
इसलिए मैं हर टॉपिक को बहुत सूक्ष्मता से डिस्कस करके आपको समझा रहा हूँ, क्योंकि नाइन्थ और टेंथ क्लास जो होता है वो वास्तव में बेस क्लियर करने का क्लास है। मतलब यहाँ पर हमारा फाउंडेशन, हमारा बेसिक चीज़ इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि आगे चल के हमको सब्जेक्ट में इंटरेस्ट भी आए और साथ ही हमको वो आसान भी लगे। तो बहुत ध्यान से समझना, टेंथ स्टैंडर्ड पर यदि आप अच्छा कर लेते हो अपना कमांड physics पर, तो आगे आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो ये चीज़ों को आप ध्यान रखो, मैं क्या बताया आपको। अब आगे आप देखो यहाँ पर ये है अपवर्तन के नियम। अपवर्तन के नियम का मतलब क्या है, देखो यहाँ पर अपवर्तन का नियम, एक बार स्टेटमेंट को आप यहाँ से पढ़ो। देखो जिस तरह से हमने परावर्तन का नियम पढ़ा था, एग्जैक्टली उसी तरह से अपवर्तन का नियम होता है। तो अपवर्तन के दो नियम क्या है, देखो बिल्कुल उसी तरह से जैसे परावर्तन का। मैं आपको स्टार्टिंग से बता रहा हूं कि परावर्तन समझने के बाद अपवर्तन में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आता है, पूरा कॉन्सेप्ट वैसे ही चलता है। तो पहला नियम क्या है कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण और पृष्ठ पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। यहां पर आप फिगर में देखो, ये आपतित किरण है, यह अपवर्तित किरण है और यह क्या है, अभिलंब है। देखो तीनों एक ही तल में है, ये इसका तल है जिस सरफेस पर वो आपतित हो रहे हैं। क्लियर? तो पहला रूल क्या कहता है, देखो पहला रूल कहता है कि पहला रूल कहता है कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। ये फर्स्ट रूल है। अपवर्तन के नियम बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत आसान है और बेसिक कॉन्सेप्ट भी है ये। दूसरे नियम को हम स्नेल के नियम के नाम से जानते हैं। स्नेल नामक साइंटिस्ट ने इस नियम को दिया, तो हम इसको स्नेल के नियम के नाम से भी जानते हैं। उन्होंने क्या बताया कि आपतन कोण की ज्या, ज्या मतलब साइन, ज्या मतलब होता है साइन, साइन, साइन को हम हिंदी में ज्या कहते हैं। तो आपतन कोण के ज्या और अपवर्तन कोण के ज्या में एक निश्चित अनुपात होता है और इस अनुपात का मान नियतांक होता है जिसे हम अपवर्तनांक के नाम से जानते हैं। यह स्नेल का नियम है। किन्हीं भी दो माध्यमों के लिए आपतन कोण की ज्या, आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या में एक निश्चित अनुपात होता है जिसे पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक कहते हैं। और इस प्रकार से हम इसको गणितीय रूप में ऐसा प्रदर्शित करते हैं। तो म्यू इक्वल टू होता है sine i upon sine r, mu बराबर sine i upon sine r. ये फार्मूला को आप याद रखोगे, ठीक है। ये कहलाता है स्नेल का नियम। यहाँ पर म्यू अपवर्तनांक है, अभी हम अपवर्तनांक के बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे। अपवर्तनांक का एक और फार्मूला होता है, ये फार्मूला को स्नेल ने दिया, इसलिए हम इसको स्नेल के नियम के नाम से जानते हैं। लेकिन अपवर्तनांक का एक और फार्मूला होता है, वो है प्रकाश के वेग के बेस पर। इसको यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करता हूँ, देखो ध्यान देना। मान लो ये जो एयर है इसमें प्रकाश का वेग we one है प्रकाश का वेग यहाँ पर v1 है और ग्लास में प्रकाश का वेग क्या है, v2 है। या हम v1 को c भी मान सकते हैं। प्रकाश में वायु या निर्वात में प्रकाश की चाल को हम c से प्रदर्शित करते हैं। वायु या निर्वात में हम प्रकाश की चाल को c से प्रदर्शित करते हैं, उसका मान निश्चित होता है। तो यहाँ पर अपवर्तनांक का एक और फार्मूला होता है, जो क्या होता है यहीं पर मैं लिख देता हूँ। अपवर्तनांक का एक और फार्मूला आपको मिलेगा, म्यू बराबर वो होता है c upon V, c upon V, जहां पर c क्या है, वायु या निर्वात में प्रकाश की चाल है, और v क्या है, किसी माध्यम में प्रकाश की चाल है। या हम इसको v1 one upon we to भी कह सकते हैं। v1 one upon we to कहने का मतलब पहले माध्यम में प्रकाश की चाल बटे दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल। तो पहले माध्यम में प्रकाश की चाल और दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल के अनुपात को भी हम अपवर्तनांक के नाम से जानते हैं। तो ये स्नेल ने दिया, इसलिए इसको स्नेल का नियम कहते हैं, और इसको किसी वैज्ञानिक के नाम से नहीं जाना जाता, बल्कि इसको हम सीधा इस प्रकार से याद करते हैं, अपवर्तनांक बराबर पहले माध्यम में प्रकाश की चाल बटे दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल। तो ये हो गया अपवर्तनांक। एक बार रिपीट करता हूं, ध्यान दीजिए। स्नेल के नियम के अनुसार आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या में एक निश्चित अनुपात होता है, जिसे हम अपवर्तनांक कहते हैं। ये म्यू से प्रदर्शित किया जाता है। ओके, म्यू क्या है, एक ग्रीक अल्फाबेट का लेटर है, इसको हम पढ़ते हैं म्यू, म्यू। नेक्स्ट, अब हम पढ़ते हैं अपवर्तनांक के प्रकार। देखो ये जो अपवर्तनांक होता है ये दो प्रकार का होता है। अपवर्तनांक के दो प्रकार होते हैं। पहला प्रकार जो कहलाता है वह है निरपेक्ष अपवर्तनांक, इंग्लिश में बोलते हैं एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और दूसरा कहलाता है सापेक्ष अपवर्तनांक, मतलब कहलाता है रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो इस प्रकार से अपवर्तनांक का दो प्रकार होता है, एक निरपेक्ष और दूसरा सापेक्ष। जो निरपेक्ष अपवर्तनांक होता है, निरपेक्ष अपवर्तनांक का मतलब होता है वायु या निर्वात के सापेक्ष। निरपेक्ष का सीधा मतलब होता है वायु या निर्वात, वायु या निर्वात के सापेक्ष। तो वायु या निर्वात के सापेक्ष जो अपवर्तनांक होता है उसको हम निरपेक्ष कहते हैं। इसको याद रखने का आपको मैं अच्छा तरीका बता रहा हूं। नी से निर्वात, नी से याद रखो निर्वात। निरपेक्ष के का पहला लेटर है नी, तो नी से याद रखो निरपेक्ष मतलब निर्वात या वायु। तो वायु या निर्वात के सापेक्ष जो अपवर्तनांक होता है उसको हम निरपेक्ष अपवर्तनांक कहते हैं। क्लियर? यहां पर जैसे हम संकेत में लिखें तो क्या क्या लिख सकते हैं संकेत में, जैसे ए म्यू जी, इसका मतलब क्या हुआ, कांच का अपवर्तनांक हवा के सापेक्ष, कांच का अपवर्तनांक हवा के सापेक्ष। या हम लिखे मान लो ए म्यू डब्ल्यू, तो पानी का अपवर्तनांक हवा के सापेक्ष। तो देखो चूंकि यहां पर हम किसी माध्यम का अपवर्तनांक एयर के सापेक्ष निकाल रहे हैं, हवा के सापेक्ष निकाल रहे हैं, तो यह क्या कहलाएगा, निरपेक्ष अपवर्तनांक कहलाएगा। सापेक्ष अपवर्तनांक का मतलब क्या होता है, सापेक्ष अपवर्तनांक का मतलब है किसी एक माध्यम का किसी एक माध्यम का दूसरे के सापेक्ष, किसी एक माध्यम का दूसरे के सापेक्ष, मतलब कोई एक माध्यम हो और कोई दूसरा माध्यम हो तो किसी एक माध्यम के सापेक्ष, किसी एक माध्यम का दूसरे के सापेक्ष जो अपवर्तनांक होता है उसे हम सापेक्ष अपवर्तनांक कहते हैं। ठीक है, इस प्रकार से देखो कि एक माध्यम का, किसी एक माध्यम का जो अपवर्तनांक है यदि दूसरे के सापेक्ष निकाला जाए तब उसे हम क्या कहते हैं, सापेक्ष अपवर्तनांक कहते हैं। तो सापेक्ष अपवर्तनांक को हम किस प्रकार से प्रदर्शित करेंगे? सापेक्ष अपवर्तनांक को ऐसा प्रदर्शित कर सकते हैं W mu G. W mu G का मतलब क्या हुआ? कांच का अपवर्तनांक। इसको हम किसका अपवर्तनांक कहेंगे? यहां पर हो जाएगा कांच, कांच का अपवर्तनांक। इसको ध्यान से समझना, कई बार स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है कि अपवर्तनांक किसका है। तो कांच का अपवर्तनांक किसके सापेक्ष? पानी के सापेक्ष या जल के सापेक्ष। तो इसका मतलब क्या हुआ, ध्यान से समझना, म्यू के बाद जो लिखा जाता है, ये जो म्यू के बाद लिखा जाता है उसी का अपवर्तनांक होता है। कई बार स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं कि म्यू के पहले लिखा जाता है उसका अपवर्तनांक समझ लेते हैं, तो भाई ऐसा नहीं होगा ना, म्यू के बाद जो लिखा जाएगा वो म्यू के बाद जो लिखा जाएगा उसी का अपवर्तनांक होगा और म्यू के पहले जो लिखा जाएगा उसके सापेक्ष होगा। म्यू के बाद जी लिखा हुआ है तो जी लिखे होने का मतलब क्या है कि कांच का अपवर्तनांक होगा और जो पहले लिखा गया है उसके सापेक्ष होगा। तो ये छोटी-छोटी बातों का आपको ध्यान रखते हुए चलना है। अब यहाँ पर मैं एक महत्वपूर्ण बात पर डिस्कस करता हूँ, वो है कि न्यूनतम अपवर्तनांक कितना होता है। न्यूनतम अपवर्तनांक, मिनिमम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसी भी पदार्थ का कितना हो सकता है। तो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात है, ये बहुत डेप्थ नॉलेज है, बहुत ध्यान से सुनना। यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह है कि न्यूनतम अपवर्तनांक हम किसका बताएं, निरपेक्ष का कि सापेक्ष का? तो सापेक्ष का न्यूनतम अपवर्तनांक हम नहीं बता सकते। सापेक्ष का न्यूनतम अपवर्तनांक हम क्यों नहीं बता सकते? क्योंकि जो चीज दूसरे से तुलना करके बताया जा रहा हो उसका कम या ज्यादा बताना संभव नहीं है। लेकिन यदि किसी का कंपैरिजन किसी एक निश्चित चीज से किया जाए तब हम उसका बता सकते हैं कम या ज्यादा। तो न्यूनतम अपवर्तनांक किसका होता है? निरपेक्ष अपवर्तनांक का होता है। तो न्यूनतम निरपेक्ष अपवर्तनांक क्या होता है, यहां पर मैं आपको ये हाईलाइट करके एक बॉक्स में यहाँ पर लिख रहा हूं, इसको आप कभी नहीं भूलना, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपका काम आएगा। ठीक है, मैं पहले ही बोल रहा हूं कि आप टेंथ की पढ़ाई को बहुत आगे फ्यूचर का लेके सोचो। टेंथ बोर्ड में तो मार्क्स लाना ज़्यादा कठिन नहीं है, थोड़ा थोड़ा साइंस होता है, पढ़ के कोई भी ले आता है। आप नॉलेज को बहुत डेप्थ में रखो ताकि फ्यूचर के लिए आपका अच्छा बेस बने। तो क्या होगा देखो, न्यूनतम न्यूनतम निरपेक्ष अपवर्तनांक, मैं साफ साफ लिख दे रहा हूं यहां पर निरपेक्ष, तो न्यूनतम निरपेक्ष अपवर्तनांक जो होता है वो कितना होता है? तो न्यूनतम निरपेक्ष अपवर्तनांक हवा का होता है निर्वात के सापेक्ष। देखो ये दोनों का आपस में मतलब क्या, किसका, एयर का, एयर का अपवर्तनांक V for vacuum, V माने निर्वात, यहां पर V क्या है, निर्वात है, ए क्या है, एयर है। तो हवा का अपवर्तनांक निर्वात के सापेक्ष न्यूनतम होता है और इसका मान होता है वन पॉइंट, इसका मान होता है one point zero zero three, जिसको हम लगभग एक मान के चलते हैं, 1.003 जिसको हम एक मान के चलते हैं, 0.003 को हम छोड़ सकते हैं। यह न्यूनतम अपवर्तनांक है। आज तक इस ब्रह्मांड में ऐसा कोई माध्यम नहीं मिला जिसका निरपेक्ष अपवर्तनांक इससे कम हो। ठीक है, तो ध्यान रखना यहां पर V क्या है, निर्वात है, कहीं आप भूल ना जाओ, मैं यहां पर लिख देता हूं निर्वात, V for vacuum, V for vacuum, और A क्या है यहां पर, एयर है, हवा। तो यह है अपवर्तनांक के प्रकार और अपवर्तनांक का ये आपको डेप्थ में मैंने एक्सप्लेनेशन बता दिया कि किस प्रकार से हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, चलिए अब हम आगे देखें अपवर्तन का कारण। अब ये बहुत महत्वपूर्ण बात है कि भाई अपवर्तन क्यों होता है। कई बार हमारे दिमाग में क्वेश्चन क्वेश्चन आता है कि भाई अपवर्तन हुआ क्यों, अपवर्तन का कारण क्या है, अपवर्तन का कारण क्या हो सकता है। तो अपवर्तन का वास्तव में कारण क्या है, भिन्न भिन्न माध्यमों में प्रकाश का वेग का भिन्न भिन्न होना। ये हमको कहीं पर भी बुक में लिखा हुआ मिल जाता है, कहीं पर भी हमको बता दिया जाता है। जब भी कोई बच्चा पूछता है कि सर अपवर्तन का क्या कारण है, तो हम एक लाइन में बोल देते हैं कि भिन्न भिन्न माध्यम में प्रकाश का वेग भिन्न भिन्न होता है। आंसर बिल्कुल सही है, लेकिन क्या ये समझ में आ गया? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि यदि भिन्न भिन्न माध्यम में प्रकाश का वेग भिन्न भिन्न है, विरल माध्यम में ज्यादा है, सघन माध्यम में कम है, तो जब प्रकाश की किरणें विरल माध्यम में से सघन माध्यम में प्रवेश करती हैं तो उसका वेग पर प्रभाव पड़ना चाहिए, दिशा पर क्यों प्रभाव पड़ता है? बहुत गहराई से डिस्कस कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। एक्चुअल में टेंथ लेवल के स्टूडेंट के हिसाब से बहुत डेप्थ वाला एक्सप्लेनेशन है, लेकिन आप ध्यान दोगे बहुत अच्छा समझ में आएगा और आपका कमांड physics पर बहुत जबरदस्त होगा इस तरह की चीज़ों को समझने से। क्या बोला मैं आपको कि भिन्न भिन्न माध्यम में प्रकाश का वेग भिन्न भिन्न होता है। तो प्रकाश हवा से चल के आके ग्लास में जब प्रवेश करती है कांच में, तो उसको अपने स्पीड को कम कर लेना चाहिए, उसको कम स्पीड से जाना चाहिए, लेकिन अपने मार्ग से विचलित क्यों हुआ वो सवाल ये उठता है। तो यहां पर हम उसको समझेंगे कि ऐसा क्यों होता है। तो हम यहां पर दोनों को बारी बारी से अलग अलग समझेंगे। एक बार हम समझेंगे जब हम पहला पहला अपन समझेंगे कि जब वह क्या होता है, विरल से सघन में जाता है, विरल से सघन, ध्यान से समझना। अब मैं विरल से सघन के बारे में आपसे बात कर रहा हूं, तो मान लो हमने यहां पर कोई एक ये डिवाइडिंग लाइन ले लिया ये, और इसके ऊपर में, इसके ऊपर में मान लो ये एयर, एयर है जो कि विरल है और नीचे में ग्लास है जो कि सघन है। अब यहाँ पर हम एक प्रकाश की किरण आपतित करते हैं, जैसे अभी मैंने आपको सब एक्सप्लेन किया, ये हमने एक प्रकाश किरण आपतित किया। प्रकाश किरण आपतित करने के बाद यहाँ पर हम एक अभिलंब खींच दिए और इस तरह से इस केस में प्रकाश की जो किरणें हैं वो अभिलंब की ओर झुकते हुए चली जाती हैं। हमको मालूम है कि जब प्रकाश की किरणें विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती हैं तो अभिलंब की ओर झुक जाती हैं। जब प्रकाश की किरणें, क्या बोला मैंने, जब प्रकाश की किरणें विरल माध्यम से सघन में जाती हैं तो अभिलंब की ओर झुक जाती हैं। ये देखो अभिलंब की ओर झुक गई। वास्तव में इसको किस पथ से जाना था? वास्तव में जाना था इसको इस पथ से, लेकिन अभिलंब की ओर झुक गई। अब इसको हमको समझना है कि प्रकाश की किरणें जब विरल माध्यम से सघन में जाती हैं तो अभिलंब की ओर क्यों झुक जाती हैं, इस बात को हमको समझना है। ठीक है, देखो तो क्यों झुक जाती हैं, ध्यान से समझना है। यहाँ पर स्नेल के नियम से, स्नेल के नियम से हम जानते हैं कि म्यू बराबर होता है साइन आई बटे साइन are, अभी हमने पढ़ा है। तो इस तरह से ये क्या है, आपतन कोण है, ये आई है, और ये क्या है, अपवर्तन कोण है, यह अपवर्तन कोण क्या है, आर है। तो इस प्रकार से साइन आई बटे साइन आर होता है। परंतु हम ये भी जानते हैं क्या कि म्यू बराबर होता है we one बटे we to, we one बटे we to, जहां पर we one उसका हवा में वेग है और we to क्या है, कांच में वेग है। ये हमने अभी पढ़ा है कि पहले माध्यम में प्रकाश का वेग और दूसरे माध्यम में प्रकाश के वेग का जो अनुपात होता है वह भी अपवर्तनांक होता है। अब इन दोनों को यदि हम मिला दें तो दोनों को मिला दें, यह भी म्यू के बराबर है, यह भी म्यू के बराबर है, तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, इसको हम लिख सकते हैं साइन आई बटे साइन are और बराबर क्या हो जाएगा ये we one बटे we to. अब देखो we one हवा में प्रकाश का वेग है और we to क्या है, कांच में प्रकाश का वेग है। तो हम सबको मालूम है कि प्रकाश का वेग हवा में ज़्यादा होता है, क्योंकि मैं बताया कि हवा क्या है, विरल माध्यम है, वहाँ माध्यम के कण दूर दूर होते हैं, जिसके कारण प्रकाश को वहाँ गति करने में सुविधा होती है, आसानी से निकल जाता है। लेकिन ग्लास में घुसता है वो, तो ग्लास में क्या है, माध्यम के कण पास पास होते हैं, तो वहाँ पर जो प्रकाश का वेग है उतनी गति से नहीं कर पाता। तो यहाँ पर we one we to से ज़्यादा होगा, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं क्या, बट यहाँ से हम लिख सकते हैं but V one is greater than V two. तो we one क्या होगा, we to से ज़्यादा होगा। इस कंडीशन में देयरफॉर साइन आई, साइन आई बड़ा हो जाएगा किससे, साइन are से। इसका मतलब क्या हुआ कि जब राइट साइड में अंश बड़ा है, जब दाएं तरफ में ये v1 v2 से बड़ा है तो बाएं तरफ का भी अंश जो है हर से बड़ा हो जाएगा, तो साइन आई बड़ा हो जाएगा साइन आर से, और देयरफॉर हम इस बात को क्या लिख सकते हैं, आई बड़ा हो जाएगा किससे, आर से, आई बड़ा हो जाएगा आर से। और इस तरह से देखो, इस तरह से आई जब आर से बड़ा हो जाएगा तो इसका मतलब क्या हुआ, आप चित्र को ध्यान से देखो, आई का आर से बड़ा होना, आई का आर से जो बड़ा होना है वो ये बताता है कि आपतन कोण का मान कम होगा और अपवर्तन कोण का मान, आपतन कोण का मान ज्यादा होगा और अपवर्तन कोण का मान कम होगा। तो इसका मान को कम रखने के कारण क्या होगा, अभिलंब की ओर प्रकाश की किरणें झुक जाती हैं। ये है अपवर्तन का कारण। तो प्रकाश के वेग का भिन्न भिन्न माध्यम में भिन्न भिन्न होना ही उसका कारण है, बट उसका एक्सप्लेनेशन ये है कि जब प्रकाश की किरणें सघन से विरल में जाती हैं तो आपतन कोण का मान ज़्यादा होता है, अपवर्तन कोण का मान कम होता है, जिसके कारण वो अभिलंब की ओर झुक जाती हैं। क्लियर? ये है विरल से सघन में जाने पर। अब हम इसको देखें, यदि हम सघन से विरल में लेके जाएं, यदि हम इसको सघन से कहाँ लेके जाएं, विरल में, तो जब इसको हम सघन से विरल में लेके जाएंगे तो किस प्रकार की घटना होगी, चलो इसको भी अपन समझ लें। अब हम माध्यम को उल्टा बना देते हैं, उल्टा बना देते हैं, कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर हमने ये जो ऊपर माध्यम बनाया है ये मान लो ग्लास है। अब कांच ऊपर है और एयर नीचे है, ऊपर में कांच है, नीचे में यहाँ पर एयर है। तो यहाँ पर अब हम अपवर्तन की घटना को दिखाने के लिए प्रकाश किरण आपतित करें, तो ये हमने एक प्रकाश किरण आपतित किया। अब प्रकाश किरण आपतित करने के बाद यहाँ पर हम एक अभिलंब खींच दिए। ये मान लो क्या है, एक अभिलंब है, और हमको मालूम है इस केस में प्रकाश की किरणें क्या होती हैं, अभिलंब से दूर हटती हुई चली जाती हैं। तो हमने यहाँ पर प्रकाश के किरणों को अभिलंब से दूर कर दिया, अभिलंब से दूर कर दिया। तो ऐसा क्यों हुआ, अब यहाँ पर हमको समझना है। तो देखो इसको हमने आपतन कोण ले लिया आई, और यहाँ पर हमने इसको अपवर्तन कोण ले लिया आर। अब प्रकाश की किरणें अभिलंब से दूर हट के जा रही हैं, तो इसका एक्सप्लेनेशन क्या होगा, बिल्कुल वही एक्सप्लेनेशन होगा। कैसे, चूंकि हमको पता है कि म्यू बराबर साइन आई बटे साइन आर. अब यहाँ पर मान लो ग्लास में हवा का वेग क्या है, we one है उसका, और एयर में we to है। अब हमने यहाँ पर मान लिया कि ग्लास में we one वेग है और यहाँ पर एयर में we to है, ऐसा मान लिया हमने। तो इस कंडीशन में क्या होगा कि म्यू बराबर we one बटे we to, ठीक है, या एयर और ग्लास लिख दूं, इतना तो खैर आप समझ जाओगे। एयर और ग्लास भी we one we to के जगह में ए और जी भी लिखा जा सकता है, उससे थोड़ा कंफ्यूजन कम होता है, ठीक है।
तो we one we to के बराबर होगा, ये अब अनुपात में होगा। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं साइन आई बटे sine R equal to V one बटे we to. लेकिन अब इस केस में देखो, अब इस केस में चूंकि we one, चूंकि यहाँ पर we one छोटा है we to से, क्यों छोटा है? क्योंकि we one को हम यहाँ पर ग्लास में वेलोसिटी लिए हैं और we to को हमने कहाँ पर लिया है, एयर में वेलोसिटी लिया है। तब कांच में उसका वेग क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो V one less than V two होगा, तो we one we to के लेस देन होने के कारण यहाँ पर क्या हो जाएगा, sine I is less than sine R हो जाएगा, sine I less than sine R हो जाएगा और इस प्रकार से आई लेस देन are हो जाएगा। मतलब आई का जो मान है, आपतन कोण का मान, वो कम हो जाएगा और अपवर्तन कोण का मान ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए वह अभिलंब से दूर चली जाएगी। तो यह है अपवर्तन का कारण। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि अपवर्तन इस प्रकार से होता है। क्लियर? तो कुल मिला के हमारा मेन कंक्लूजन क्या हुआ कि जब प्रकाश की किरणें विरल से सघन में जाती हैं तो अभिलंब की ओर झुक जा, झुक जाती हैं, और जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती हैं तो वो अभिलंब से दूर हट जाती हैं। यही क्या है, अपवर्तन का कारण है। ओके, तो मैं समझता हूं आपको ये अच्छे से एक्सप्लेन हो गया होगा। इसको आप प्रॉपर नोट्स भी बना लेना, ये पूरा चीज़ आप अपने नोट्स में अच्छे से लिख लेना। ओके, now next topic, प्रकाश की उत्क्रमणीयता का सिद्धांत। देखें कुछ ये छोटे-छोटे प्रिंसिपल हैं जो आगे चल के आपको बहुत काम आने वाले हैं, इस पर न्यूमेरिकल्स भी बनता है। प्रकाश की उत्क्रमणीयता का सिद्धांत, principle of reversibility of light. तो प्रकाश की उत्क्रमणीयता का सिद्धांत क्या होता है, देखो यहाँ पर प्रकाश में सभी चीजों को रेखा चित्र के माध्यम से समझा जाता है, इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है इसमें चित्र। ध्यान से समझना, ये एक डिवाइडिंग लाइन है और इस डिवाइडिंग लाइन के ऊपर में मान लो हवा है और नीचे में मान लो क्या है, ग्लास है, ये हमने मान लिया। अब यहाँ पर हमें प्रकाश किरण आपतित करें तो प्रकाश की किरण जब आपतित करेंगे, ये हमने प्रकाश किरण आपतित कर लिया, ठीक है, और इसको हम अभिलंब की ओर झुकाते हो ले गए इस तरह से, और यहाँ पर हमने एक अभिलंब ड्रा कर दिया। अभिलंब तो यहाँ शो करना ही पड़ेगा, ये, ये हमने शो कर दिया। अब यहाँ देखो हो क्या रहा है, ये प्रकाश की किरण चल के आ रही है, ये आपतन कोण है, आई है। अब ये अभिलंब की ओर झुकती हुई चली गई, ये अपवर्तन कोण है, यह आर है। इस प्रकार से यहाँ पर अपवर्तन की घटना होती है। अब हमने यहाँ पर क्या किया, ये जो प्रकाश की किरण जो दूसरे माध्यम में जा रही है, यहाँ पर हमने एक दर्पण लगा दिया। सपोज हम यहाँ पर एक मिरर लगा दिए, ये एक दर्पण है, समतल दर्पण, ये हम एक समतल दर्पण लगा दिए और समतल दर्पण में इस प्रकाश की किरण को हमने लंबवत आपतित कर दिया।
समतल दर्पण में हमने प्रकाश की किरणों को लंबवत आपतित कर दिया। तो इस प्रकार से जब प्रकाश की किरणें एक समतल दर्पण पर लंबवत आपतित होंगी तो आपको मालूम है कि लंबवत आपतित होने पर वह लंबवत परावर्तित भी हो जाती हैं। तो इस प्रकार से सेम दिशा में ये परावर्तित हो जाती है, इस प्रकार से। तो प्रकाश की उत्क्रमणीयता का सिद्धांत यह है कि यदि अपवर्तन की घटना में प्रकाश के मार्ग को विपरीत कर दिया जाए, ठीक है, यदि अपवर्तन की घटना में प्रकाश के मार्ग को विपरीत कर दिया जाए तो प्रकाश की किरणें उसी पथ का अनुसरण करती हैं जिस पथ से वो चल के आई थी। यदि प्रकाश के मार्ग को उल्टा कर दिया जाए तो प्रकाश की किरणें उसी पथ का अनुसरण करती हैं। देखो, उसी पथ का अनुसरण कर रही है जिस पथ से होके वो आई थी। इसे हम प्रकाश की उत्क्रमणीयता का सिद्धांत कहते हैं, principle of reversibility of light कहते हैं। अब इसको यदि हम एक गणितीय रूप में इसको एक्सप्लेन करें तो गणितीय रूप में क्या हो जाएगा, यदि हम सीधे जा रहे हैं क्या एयर टू ग्लास, ठीक है, एयर टू ग्लास माने हवा से कहाँ जा रहे हैं, कांच में। तो हवा से कांच में जाने पर हम इसको क्या लिखेंगे, एम यू जी, इसको हम लिखेंगे एम यू जी, और यहाँ पर ये आई आपतन कोण है, आर अपवर्तन कोण है, तब हम इसको लिख सकते हैं साइन आई बटे साइन आर, इसको sine I upon sine R लिख सकते हैं। अब यदि हम कांच से हवा में जाएं, अब उल्टा जा रहे हैं तो कहाँ से, कांच से हवा में। यदि हम इसमें कांच से हवा में प्रवेश करें तो कांच से हवा में प्रवेश, प्रवेश करेंगे तो जी म्यू ए हो जाएगा, जी म्यू ए हो जाएगा, और उस समय आर आपतन कोण का काम करेगा और आई अपवर्तन कोण का काम करेगा। तब हम इसको क्या लिख सकते हैं, साइन आर अपान लिख सकते हैं साइन आई। इस प्रकार से sine R upon sine I हो जाएगा। तो ये एम यू जी है, ये जी म्यू ए है। अब हम क्या करें, ये दोनों को मल्टीप्लाई कर दें। सपोज हम इन दोनों को गुणा कर देते हैं, तो दोनों को गुणा करने पर अपने को क्या मिलेगा, देखो दोनों को गुणा करेंगे तो यहाँ पर मिलेगा एम यू जी, और यहाँ से लेफ्ट साइड में मिल जाएगा क्या, जी म्यू ए, और राइट साइड में sine I upon sine R, ये हो जाएगा साइन आई बटे साइन आर, और गुणा इसको लिखेंगे तो साइन आर बटे साइन आई होगा। इस प्रकार से इसको हम लिख सकते हैं साइन आर बटे साइन आई, ये लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखो ये सब के सब आपस में कट जा रहे हैं, ये सभी आपस में कट जा रहे हैं, आई आई के साथ में, आर आर के साथ में। इस तरह से होगा क्या, इस तरह से देयरफॉर इसको हम लिख सकते हैं M U G into G mu A equal to one हो जाएगा। क्लियर, दोनों का गुणा एक के बराबर हो जाएगा। अब इसको यदि हम इधर ट्रांसफर कर दें तो ये हो जाएगा एम यू जी बराबर एक बटे जी म्यू ए। ये उत्क्रमणीयता के सिद्धांत का मैथमेटिकल रूप है। तो आपको ध्यान रखना है कि एम यू जी बराबर एक बटे जी म्यू ए होता है। तो उत्क्रमणीयता के सिद्धांत को गणितीय रूप में हम ऐसा लिख सकते हैं। इस फार्मूला का बहुत जगहों में यूज होगा, फ्यूचर में भी यूज होगा, आपका इस क्लास में भी यूज होगा, तो इसको आपको याद करके रखना है।
A mu G equal to एक बटे जी म्यू ए। यह कहलाता है प्रकाश की उत्क्रमणीयता का सिद्धांत। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट सिद्धांत है, ये बोर्ड एग्जाम में भी आता है, उसके साथ साथ ये आपको हमेशा के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा पार्श्विक विस्थापन। ये पार्श्विक विस्थापन क्या होता है, देखो पार्श्विक विस्थापन का मैंने आपको पीछे एक फिगर बनाया था, चलो यहाँ पर एक और फिगर बना देता हूं मैं। पार्श्विक विस्थापन का मतलब क्या होता है ये आपको समझाना है। ये मान लो एक कांच का गुटका है और इस कांच के गुटके पर हम प्रकाश के अपवर्तन की घटना को शो कर रहे हैं। ये हमने प्रकाश के किरण आपतित किया, आपतित करने के बाद यहाँ पर हमने एक अभिलंब खींच दिया, ये अभिलंब खींच दिया इस तरह से। यहाँ पर उसके मार्ग को मैं पहले से बता देता हूँ कि यदि यहाँ पर प्रकाश ये माध्यम नहीं होता तो इसका मार्ग ये होता है, इस मार्ग से ये होके जाती, ठीक है। अब इस माध्यम के होने के कारण प्रकाश की किरणों में क्या होगा, अपवर्तन की घटना होगी, ये अभिलंब की ओर झुक जाएगा इस तरह से, और यहाँ पर फिर हम एक अभिलंब ड्रा करेंगे, ये अभिलंब ड्रा करके फिर अपवर्तन तो को शो करेंगे, तो अब ये प्रकाश की किरणें क्या होगी, ये पुनः अभिलंब से दूर हट जाएगी, ऐसा। तो यहाँ पर इस चित्र में आप देखो पार्श्विक विस्थापन का मतलब है क्या, बहुत ध्यान से समझना। ये आपतित किरण है और यह वास्तव में आपतित किरण की दिशा है जो कांच के गुटके के नहीं होने पर होता, लेकिन अपवर्तन के कारण ये इस मार्ग से चली गई। तो यहाँ पर आप फाइनली देखो कि उसका पथ इस प्रकार से होता है, जिस पथ पर वो जा रही है उसका समांतर होता है। मतलब ये रेखा इस रेखा के हमेशा समांतर होगा। मान लो ये एयर है और ये मान लो ग्लास है और ये फिर एयर है। तो एयर से प्रवेश करके जब पुनः एयर में निकलेगी तो प्रकाश की किरण का जो पथ है उसकी दिशा इसके पूर्व के दिशा के समांतर होगा। ये बिल्कुल तय है, डिसाइडेड है, इतना होता है। तो इन दोनों के बीच में जो विस्थापन होगा, मतलब जितने दूर उससे वो हट गया, जितने दूर वो उससे हट गया, इतना दूर उससे वो हट गया, और इसी दूरी को हम क्या कहते हैं, इसका पार्श्विक विस्थापन कहते हैं। मतलब इसके बीच की जो दूरी है इसको मैं डी से लिख देता हूँ, डी से रिप्रेजेंट कर देता हूँ। तो यह डिस्टेंस क्या होगा, ये जो डी डिस्टेंस है यही इसका पार्श्विक विस्थापन कहलाता है। ये कहलाता है पार्श्विक विस्थापन। मतलब प्रकाश की किरणें अपने वास्तविक पथ से जितनी दूरी हटके निकलती हैं, ये इसका वास्तविक पथ था और ये इसका अपवर्तन के बाद का पथ है। तो वास्तविक पथ और अपवर्तन के बीच का जो डिस्टेंस है, उसके बीच का जो विस्थापन है कहना चाहिए, वह विस्थापन क्या कहलाता है, पार्श्विक विस्थापन कहलाता है। ठीक है, जैसे हमने उसमें पार्श्विक वो देखा था, दर्पण में क्या देखा था, लेटरल इन्वर्सन, ठीक है, मतलब बाएं का दाएं, दाएं का बाएं हो जाना, वो देखा था। ये होता है पार्श्विक विस्थापन। तो ये कॉन्सेप्ट को आपको समझना है। आगे चल के हायर क्लास में आप इसका फार्मूला भी डिराइव करोगे, टेंथ क्लास में केवल आपको कॉन्सेप्ट समझना है इसका। ओके, ये है पार्श्विक विस्थापन। अब हम आगे देखें विभिन्न माध्यमों में प्रकाश का अपवर्तन। ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। ये टॉपिक ये कहला कहता है कि मान लो प्रकाश की किरणें कई माध्यम से होके गुजर रही हैं। मान लो प्रकाश के माध्यम का कई माध्यमों से होके गुजरना हो रहा है। मान लो ये एक माध्यम है, इसके बाद फिर मैं डिवाइडिंग लाइन को दूसरे कलर से कर दूं, ये दूसरा माध्यम है और फिर ये तीसरा माध्यम है। इस प्रकार से हम देखें तो एयर है, ग्लास है, वाटर है, एक और माध्यम बना दूं चलो मैं, तो एक माध्यम मान लो ये ये है। ऐसे भिन्न भिन्न माध्यम हैं। यहाँ पर मैं माध्यम का नाम भी लिख दूं। मान लो सबसे पहले माध्यम में एयर है, हवा है, दूसरे माध्यम में मान लो वाटर है, ये पानी है, और तीसरे माध्यम में मान लो क्या है, यहाँ पर ग्लास है। इसी प्रकार से ये तीन माध्यम हैं। अब यहाँ पर यदि हम प्रकाश के किरणों के अपवर्तन को शो करें तो कैसे करेंगे, ध्यान से देखो। ये प्रकाश की किरण हमने आपतित किया, प्रकाश की किरण आपतित करने के बाद यहाँ पर हम अभिलंब करेंगे। देखो पूरा एक्सप्लेनेशन चित्र पर बेस्ड होता है, इसलिए चित्र को आप ध्यान से समझना। फिर ये अभिलंब की ओर झुक जाएगी इस तरह से। अब यहाँ पर यदि हम एक और अभिलंब ड्रा करें, यहाँ पर फिर अपवर्तन को शो करने के लिए अभिलंब फिर ड्रा करें, तो फिर ये प्रकाश की किरण क्या होगी, अभिलंब की ओर झुक जाएगी। ये अभिलंब की ओर झुका दिए इस तरह से, और फाइनली ये प्रकाश की किरणें फिर क्या हो जाएंगी, निर्गत हो जाएंगी। मतलब ये यदि इसका वास्तविक पथ था, सॉरी डॉटेड लाइन कर दूं इसको मैं, ये इसका वास्तविक पथ था ये, तो लास्ट वाला पथ क्या होगा अभी मैंने आपको समझाया है, ये इसके समांतर होते हुए चली जाएगी ऐसा। इस प्रकार से प्रकाश की किरणों का अपवर्तन होगा। तो भिन्न भिन्न माध्यम, देखो इसको प्रूव करने का कई तरीका है, लेकिन मैं थोड़ा आसान तरीके से प्रूव कर रहा हूं। मान लो एयर में प्रकाश का वेग we one है इस प्रकार से, इसके बाद वाटर में चले आए तो वाटर में प्रकाश का वेग मान लो we to है, इसके बाद फिर हम ग्लास में चले आए, ये ग्लास में, तो यहाँ पर वेग क्या है we three है, और लास्ट में फिर एयर है, लास्ट में फिर एयर है, तो यहाँ पर फिर इसका वेग क्या हो जाएगा, we one हो जाएगा। ध्यान से समझो, हवा में प्रकाश का वेग we one, water में प्रकाश का वेग we to, glass में प्रकाश का वेग we three और फिर हवा में प्रकाश का वेग we one हो जाएगा। इस तरीके से हम इसको समझ सकते हैं। तो भिन्न भिन्न माध्यमों में प्रकाश का अपवर्तन इस प्रकार से होता है। अब इसको यदि हम मैथमेटिकली समझें, गणितीय रूप से उसको हम एक्सप्लेन करें तो क्या हो जाएगा, देखो यदि हम इसको गणितीय रूप से समझें तो इसका एक्सप्लेनेशन क्या होगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहले से दूसरे माध्यम में, तो एयर टू वाटर, इसको हम लिखेंगे A mu W, A mu W मतलब हवा से जब प्रकाश की किरणें हवा से ग्लास में प्रवेश करेंगी तो A mu W equal to क्या हो जाएगा, V one upon V two, A mu W equal to V one upon V two. इसके बाद हम निकालें डब्ल्यू म्यू जी, यदि हम इसके बाद W mu जी निकालें तो क्या हो जाएगा, V two upon V three. क्यों? क्योंकि पानी में प्रकाश का वेग we to है, कांच में we three है। अभी मैं देखो इसको प्रूव करने का दो तरीका है, एक तो स्नेल के नियम से और दूसरा प्रकाश के वेग वाले फार्मूला से। तो मैं प्रकाश के वेग वाले फार्मूला से प्रूफ कर रहा हूं। इसके बाद हम निकालेंगे जी म्यू, ये जी म्यू ए, तो जी म्यू ए निकालेंगे तो ये हो जाएगा V three upon V one, V three upon V one हो जाएगा। तो A mu W V one upon V two, W mu G V two upon V three और G mu equal to V three upon V one. अब तीनों का यदि गुणा कर दिया जाए तो तीनों को गुणा करने से क्या हो जाएगा, A mu W into W mu G और इंटू हो जाएगा जी म्यू ए, ये होगा। और सभी का गुणा करेंगे तो राइट साइड में अपने को क्या मिल जाएगा, ये अपने को मिलेगा V one upon V two into V two upon V three और into V three upon V one, ये मिलेगा। और यहाँ पर अब वी वन वी वन के साथ, वी टू वी टू के साथ, वी थ्री वी थ्री के साथ में कैंसल आउट हो जाएगा। और कैंसल आउट होने के बाद इसके वैल्यूज क्या मिलेंगे, that implies ये होगा A mu W into W mu G और into G mu A equal to one. कहने का मतलब क्या होगा, यदि प्रकाश की किरणें भिन्न भिन्न माध्यमों से अपवर्तित होकर पुनः उसी माध्यम पर निकलती हैं जिस माध्यम से उसने चलना प्रारंभ किया था, तो सभी माध्यमों के अपवर्तनांक का जो गुणनफल है वह एक के बराबर होता है। सभी माध्यमों के अपवर्तनांक का जो गुणनफल है वह एक के बराबर होता है। ये इसका कॉन्सेप्ट है। ये कहलाता है भिन्न भिन्न माध्यमों में प्रकाश का अपवर्तन, भिन्न भिन्न माध्यमों में प्रकाश का अपवर्तन। क्लियर? चलिए अब हम पढ़ते हैं अगला टॉपिक, गोली पृष्ठ से अपवर्तन। अभी तक हमने जो कुछ पढ़ा वो क्या था, समतल पृष्ठ से अपवर्तन था। अभी तक हमने जो कुछ भी पढ़ा वह समतल पृष्ठ से अपवर्तन था। अब हम देखते हैं गोली पृष्ठ से अपवर्तन, मतलब जिस पृष्ठ पर प्रकाश की किरणें आपतित हो रही हैं वह पृष्ठ क्या है, प्लेन ना होके, समतल ना होके गोली हो। जैसे आपने पहले दर्पण पढ़ा तो दर्पण पे हमने सबसे पहले समतल दर्पण पढ़ा और समतल दर्पण के बाद हमने गोली दर्पण पढ़ा जिसमें अवतल और उत्तल पढ़ा। तो उसी प्रकार से अपवर्तन में भी अभी हमने सबसे पहले समतल से अपवर्तन पढ़ा और समतल से अपवर्तन के बाद अब पढ़ेंगे गोली पृष्ठ से अपवर्तन। तो गोली पृष्ठ से अपवर्तन क्या होता है ये हमको समझना है। अच्छा एक मिनट, मैं आपको इसको समझाने से पहले एक और टॉपिक पर डिस्कस करता हूं, वो बहुत ज़रूरी है। समतल पृष्ठ से एक और टॉपिक वो मैं ध्यान में आ रहा है, देखो वो है आभासी तथा वास्तविक गहराई। आभासी तथा वास्तविक, आभासी तथा वास्तविक गहराई, ये क्या होता है, ये थोड़ा समझना अपने को जरूरी है। समतल पृष्ठ से अपवर्तन में बहुत महत्वपूर्ण घटना है। वास्तविक तथा आभासी तथा वास्तविक गहराई होता क्या है एक्चुअल में? जब हम किसी वस्तु को पानी के अंदर देखते हैं, आपने देखा होगा, कुछ एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूं। जैसे मान लो हम बीकर में पानी भरा है, उस बीकर, पानी भरे हुए बीकर के अंदर यदि हम एक कांच के छड़ को डुबा दें, तो कांच के छड़ को या किसी भी छड़ को डुबा दें, तो पानी में जहां से टच होता है वहां से वो बेंड हो गया, तिरछा हो गया जैसा दिखता है। या स्वच्छ जल हो, उस स्वच्छ जल के अंदर यदि हम एक सिक्का रख दें तो सिक्का अपने सतह से थोड़ा ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है। या तालाब में, झील में यदि आप जाओ और पानी एकदम साफ सुथरा हो, तो जैसे आप पानी के अंदर घुसोगे तो पैर अंदर घुसाते हैं तो ऐसा लगता है कि पैर हमारा एकदम गड्ढे में जा रहा है, जबकि दिखते रहता है ऊपर। ये सब उदाहरण ये है कि कोई भी सतह जब सघन माध्यम में होता है और जब हम उसको विरल से देखते हैं, जब कोई भी सतह सघन माध्यम में होता है और जब हम उसको विरल में देखते हैं तो वह अपने वास्तविक स्थिति से थोड़ा ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है। इसे ही हम क्या कहते हैं, आभासी और वास्तविक गहराई में रिलेशन। इसको हम इस तरह से एक चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको एक चित्र से उसको समझा रहा हूँ कि ऐसा होता क्यों है, ऐसा होता क्यों है, ये मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ध्यान से समझना। ये मान लो एक कंटेनर है, एक पात्र है, इसमें मान लो जल भरा हुआ है, इसमें हमने ये मान लो पानी भरा हुआ है, ठीक है, ये इस सतह तक मान लो इसमें द्रव भरा हुआ है। अब आप इमेजिन करो कि यहाँ पर एक कॉइन रखा हुआ है, यहाँ पर सपोज यहाँ पर हमने एक सिक्का रखा हुआ है, ये ग्रीन कलर से मैं एक सिक्का बना दिया, या कोई भी वस्तु रखा हुआ है, ये ये सिक्का रखा हुआ है। अब इसमें होता क्या है, प्रकाश की किरणें जब इससे निकलती हैं, हम ऊपर से देखते हैं तो एक प्रकाश की किरण सीधी निकल जाती है ऐसी, और दूसरी प्रकाश की किरण ऐसे तिरछी आपतित होती है, यहाँ पर आपतित होती है। यहाँ पर आपतित होने के बाद यहाँ पर यदि हम अभिलंब खींचें, ये हमने अभिलंब ड्रा कर दिया, तो अपवर्तन के पश्चात ये जो प्रकाश की किरण है वो दूसरे दूसरे माने अभिलंब से दूर हटती हुई चली जाती है। अब इसको यदि हम पीछे बढ़ाएं तो पीछे बढ़ाने पर पहले प्रकाश की किरण को यहाँ पर काटती हैं और यहाँ पर काटने पर ये जो होता है यह उसका प्रतिबिंब बनता है, ये उसका प्रतिबिंब बनता है। तो वास्तव में नीचे जो आप देख रहे हो वो क्या है, वस्तु है। नीचे जो आप देख रहे हो वह वस्तु है और यहाँ पर जो आप देख रहे हो वह उसका प्रतिबिंब है, ये उसका प्रतिबिंब। बहुत आसानी से इस चित्र से आप समझ पाओगे। तो नीचे वस्तु है और यहाँ पर प्रतिबिंब है। तो जब हम उसको ऊपर से देखते हैं तो ऊपर से जब हम अपने आँख से, हमारा आँख यहाँ होता है और यहाँ से हम जब दोनों प्रकाश की किरणों को देखते हैं तो हमको वास्तव में दिखाई देता है ये तो वस्तु रहता है यहाँ नीचे में, लेकिन हमको लगता है कि वो ऊपर उठ गया है। इसीलिए क्या होता है, कोई भी वस्तु अपने वास्तविक स्थिति से ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है। ये सभी टॉपिक आप हायर क्लास में और मैथमेटिकल एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ोगे।
यहाँ पर टेंथ क्लास में आप ओनली थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन के साथ उसको पढ़ रहे हो। अब जब आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे तो इसको पूरा मैथमेटिकल एक्सप्लेनेशन के साथ में पढ़ोगे। ओके, तो यह कहलाता है आभासी तथा वास्तविक गहराई। ओके, चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर हम डिस्कस करें। अगला हमारा टॉपिक है गोली पृष्ठ से अपवर्तन। तो गोली पृष्ठ से जब अपवर्तन होता है तो उससे हम लेंस बनाते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली हमको लेंस के बारे में पढ़ना है कि भाई लेंस होता क्या है, लेंस हम किसे कहते हैं, इसका हमको यहाँ पर स्टडी करता है। तो लेंस का दो खासियत होता है। लेंस एक पारदर्शी माध्यम होता है जो दो सतहों से मिलके बना होता है। यहाँ पर मैं इसको लिख भी देता हूँ, दो सतहों से, बहुत लोग लेंस की परिभाषा नहीं बता पाते। दो सतहों से, दो सतहों से मिलकर, दो सतहों से मिलकर बना ऐसा पारदर्शी माध्यम, ऐसा पारदर्शी माध्यम जिसका कम से कम एक सतह गोली हो। यह महत्वपूर्ण शर्त है, जिसका, जिसका कम से कम, कम से कम मतलब एटलीस्ट दोनों भी हो सकते हैं और कम से कम, जिसका कम से कम एक सतह, जिसका कम से कम एक सतह क्या हो, गोली हो, ये क्या कहलाता है, लेंस कहलाता है। तो दो सतहों से मिलकर बना ऐसा पारदर्शी माध्यम, दो सतहों से मिलकर बना ऐसा पारदर्शी माध्यम जिसका कम से कम एक सतह क्या हो, कम से कम जिसका एक सतह गोली हो, ये क्या कहलाता है, लेंस कहलाता है। इस प्रकार से लेंस के वैसे तो सिक्स प्रकार होते हैं, अलग-अलग डिवाइड करें तो, लेकिन बेसिकली हम उसको यहाँ पर इस क्लास में दो प्रकार का पढ़ेंगे। तो इसका जो प्रकार होता है, ठीक है, इसका जो प्रकार होता है ये हम यहाँ पर एक्सप्लेन किए हुए हैं। ये लेंस के प्रकार उत्तल लेंस और अवतल लेंस, उत्तल लेंस और अवतल लेंस, ये लेंस के प्रकार हैं। तो ये लेंस के प्रकार को अपने को समझना है, इसको मैं एक्सप्लेन करता हूं आपको कि लेंस के जो दो प्रकार होते हैं, जिसमें पहला है उत्तल लेंस और दूसरा है अवतल लेंस, ये होते क्या हैं, इनके पार्ट्स के नाम क्या-क्या होते हैं, इनको हम क्या-क्या कहते हैं, ये हमको पढ़ना है, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे प्रतिबिंब रचना के नियम। तो लेंस को बनाया कैसे जाता है, सबसे पहले मैं आपको उत्तल लेंस बता रहा हूँ। उत्तल लेंस किस प्रकार का बना होता है, तो ये है उत्तल लेंस। देखो उत्तल लेंस ऐसा बनाया जाता है, ये दो सतहों से मिलकर बना हुआ है। इसके बीच में यदि हम एक डिवाइडिंग लाइन शो कर दें ये, तो देखो दो सतह है, एक लेफ्ट साइड में एक राइट साइड में। ये उत्तल लेंस है, इसको हम उत्तल लेंस कहते हैं। ये इसका मुख्य अक्ष कहलाता है। अभी मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा कि इसमें कौन कौन सा पॉइंट क्या कहलाता है, ठीक है। अब दूसरा देखो अवतल लेंस। तो अवतल लेंस का आकृति किस प्रकार से होता है, देखो अवतल लेंस की आकृति इस प्रकार से होती है। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ, यह अवतल लेंस की आकृति है। अवतल लेंस हम ऐसा बनाते हैं, ये अवतल लेंस होता है। इसके दोनों पृष्ठ अंदर की ओर धंसे हुए होते हैं, दबे होते हैं। इसके दोनों पृष्ठ बाहर की ओर उठे हुए होते हैं। ये कहलाता है उत्तल लेंस, ये अवतल लेंस कहलाता है। इसके कुछ पार्ट्स पर मैं डिस्कशन करूं तो यहाँ पर बीच में जो पॉइंट होता है, इस बीच के पॉइंट को हम इस बीच के पॉइंट को यहाँ पर क्या कहते हैं, प्रकाश केंद्र, ओ से प्रदर्शित करते हैं। इसको प्रकाश केंद्र कहा जाता है, ओ, ये इसका प्रकाश केंद्र है। इस प्रकार से ये भी दो सतहों से मिलकर बना हुआ है, तो इसके भी हम डिवाइडिंग लाइन को शो कर देते हैं। बीचों बीच ये कटा हुआ है, समझ लो दो सरफेस से मिलके बना हुआ है, तो ये प्रकाश केंद्र कहलाता है। इसके बाएं तरफ एक पॉइंट होता है एफ वन, जिसको प्रथम मुख्य फोकस कहते हैं, और दाएं तरफ एक पॉइंट होता है, इसको द्वितीय मुख्य फोकस कहते हैं। मतलब इसके फोकस दो होते हैं, प्रथम मुख्य फोकस और द्वितीय मुख्य फोकस, दो मुख्य फोकस होते हैं, आगे हम उसको एक्सप्लेन करेंगे। और इसके बाएं तरफ ये एक प्रथम मुख्य फोकस और ये द्वितीय मुख्य फोकस, और दोनों फोकस के मिलाने वाली रेखा को हम इसका मुख्य अक्ष कहते हैं। ये सब आपको दर्पण में पढ़ाया गया है, बिल्कुल उसी की तरह है, ठीक है। बाकी इसमें प्रतिबिंब रचना का नियम पढ़ाते समय आपको बताऊंगा कि प्रतिबिंब रचना कैसे कैसे होता है, कहाँ से प्रकाश किरणें आती हैं, कहाँ जाती हैं, ये आपको मैं प्रतिबिंब रचना के नियम में एक्सप्लेन करता हूँ। ओके, तो ये लेंस के प्रकार हो गया, उत्तल लेंस और अवतल लेंस। चित्र बनाने की आप प्रॉपर प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि जब तक आप ढंग से चित्र नहीं बनाओगे तब तक प्रकाश के चैप्टर में आपको अच्छा मार्क्स नहीं मिलेगा। प्रकाश के चैप्टर में अच्छा नंबर पाने का सीधा मतलब है कि आपको चित्र बहुत अच्छे से साफ सुथरा नीट एंड क्लीन बनाना है। ओके, चलिए अब हम देखते हैं प्रतिबिंब रचना के नियम। प्रतिबिंब रचना का नियम है क्या कि प्रतिबिंब जब हम बनाते हैं तो किन किन चीज़ों को हम ध्यान में रखते हैं, इसको हमको समझना है। और इसमें मैं दोनों को अलग अलग एक्सप्लेन कर रहा हूं, एक तरफ अवतल लेंस को और दूसरे तरफ उत्तल लेंस को। दोनों आपको समझना है कि दोनों में क्या क्या नियम है। तो इधर मैं लिख रहा हूं उत्तल लेंस। उत्तल लेंस को मैं आपको पहले समझा दूं, उत्तल लेंस प्रतिबिंब रचना के नियम क्या है, और यहां पर मैं आपको बता दूं अवतल लेंस। देखो, इसको जब तक आप नहीं समझोगे आप एक भी चित्र नहीं बना पाओगे, इसलिए आपको क्या है इसको समझना है कि प्रतिबिंब रचना के लिए क्या क्या नियम होता है। तो उत्तल लेंस के लिए जब हम प्रतिबिंब रचना करते हैं तो किस प्रकार से होता है, देखो यहाँ पर हम एक चित्र बना दें, ये अवतल लेंस है और हम इसका मुख्य अक्ष बना दें, ये इसका मुख्य अक्ष है इस प्रकार से। तो प्रतिबिंब रचना के क्या क्या नियम हैं ये आपको थोड़ा सा ध्यान से समझना है। तो पहला नियम यह है कि जो प्रकाश की किरणें जो प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती हैं, जो प्रकाश किरणें मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती हैं वो अपवर्तन के पश्चात फोकस में जाके मिलती हैं। जो प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष के समानांतर आती हैं वो फोकस में जाके मिलती हैं। इसी गुण के कारण इसको अभिसारी लेंस भी कहा जाता है। इसी गुण के कारण इसको अभिसारी लेंस, इसका एक और नाम है अभिसारी, अभिसारी लेंस माने प्रकाश की किरणों को केंद्रित करने वाला लेंस, कन्वर्जेंट लेंस कहते हैं इंग्लिश में। और अवतल लेंस को क्या कहा जाता है? अपसारी। अपसारी मतलब प्रकाश की किरणों को फैलाने वाला, दूर फैलाने वाला। मतलब उत्तल लेंस की विशेषता क्या होती है कि उत्तल लेंस प्रकाश की किरणों को इकट्ठा करता है और अवतल लेंस क्या करता है? प्रकाश की किरणों को फैलाता है। अभी आपको समझ में आएगा। तो पहला नियम मैंने क्या बताया कि जो प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती हैं वो प्रकाश की किरणें अपवर्तन के पश्चात फोकस पर, ये द्वितीय मुख्य फोकस है F2 जो मैं बोला था अभी आपको समझाऊंगा, तो द्वितीय मुख्य फोकस पर वो केंद्रित होती हैं। क्लियर? ये होता है पहला नियम। दूसरे नियम में आप देखो, दूसरा नियम क्या कहता है इसका कि यदि हम प्रकाश की किरणों को, प्रकाश के किरणों को यदि हम इसके प्रथम मुख्य फोकस से होके लेके जाएं, ये हम प्रकाश की किरणों के मुख्य फोकस से इसका गुजारें तो अपवर्तन के पश्चात ये मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाती है। ये दूसरा नियम है। दूसरा नियम में मैंने क्या बताया, ध्यान से सुनो। ये दूसरा नियम कहता है कि जो प्रकाश की किरणें इसके प्रथम मुख्य फोकस से होके जाती हैं, ये प्रथम मुख्य फोकस से, वह अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाती हैं। देखो ये नियम आप याद रखना, नहीं तो बड़ी परेशानी हो जाएगी। जो मुख्य अक्ष के समानांतर आती है फोकस से होके जाती है, जो फोकस से होके जाती है वो मुख्य मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाती है। और तीसरा इसका नियम है कि जो प्रकाश की किरणें, जो प्रकाश की किरणें इसके प्रकाश केंद्र से होकर जाती हैं वो सीधी निकल जाती हैं। ये तीसरा और महत्वपूर्ण नियम है कि जब तीसरी प्रकाश की किरण हमने लिया, उसको हम इसके प्रकाश केंद्र से होकर लेके जाते हैं तो ये सीधी निकल जाती है, इसमें अपवर्तन की घटना नहीं होती। तो ये तीन नियम हैं, ध्यान से सुनो एक बार फिर। जो मुख्य अक्ष के समानांतर आती हैं फोकस से जाती हैं, जो फोकस से जाती हैं मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाती हैं, और जो प्रकाश की किरणें प्रकाश केंद्र से होकर जाती हैं वो सीधी निकल जाती हैं। यह कहलाता है उत्तल लेंस से प्रतिबिंब रचना के नियम। अब हम पढ़ते हैं अवतल लेंस से प्रतिबिंब रचना के नियम। तो अवतल लेंस से जब प्रतिबिंब बनाया जाता है तो किस प्रकार से, इसी तरह से उससे भी बनाया जाता है। तो पहले हम लेंस बना लें, पहले हम लेंस का निर्माण कर लें और फिर हम एक्सप्लेन करें इसको भी। देखो ये प्रतिबिंब रचना का नियम यदि स्टूडेंट समझ नहीं पाता है तो आगे वो करेगा क्या, चित्रों को कैसे बनाएगा। और चित्र बनाना ही इस चैप्टर का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है। प्रकाश मतलब फिगर बेस्ड टॉपिक, रे डायग्राम पर बेस्ड है। जिस स्टूडेंट का चित्र बनाने में अच्छा कमांड होता है वह स्टूडेंट का सीधा सीधा प्रकाश के चैप्टर में कमांड होता है, ये मान के चलो। ये हमने बना लिया एक अवतल लेंस। अब ये रूल क्या कहता है इसमें कि जो प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष के, उसी तरह से उसी कलर का मैं यूज करके बना रहा हूं, जो प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती हैं इस प्रकार से, ये वो अपवर्तन के पश्चात इस प्रकार से फैल जाती हैं, इसीलिए इसको अपसारी लेंस बोलते हैं। और इसको पीछे बढ़ाएं तो ये क्या है, फोकस पे आके मिलती हैं। यदि हम इसको पीछे बढ़ा दें तो ये, इसको बढ़ा दिए तो ये तो फोकस से होकर जाती हुई प्रतीत होती है। प्रथम मुख्य फोकस से होकर जाती हुई प्रतीत होती है। एक बार और एक्सप्लेन करता हूँ, ध्यान से सुनो। जो प्रकाश किरणें मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती हैं वे समानांतर प्रकाश की किरणें क्या होती हैं, अपवर्तन के पश्चात इस तरह से फैल जाती हैं, लेकिन उनको पीछे बढ़ाने पर ये प्रथम मुख्य फोकस से आती हुई प्रतीत होती हैं। ये यही सब कुछ है, यही बेसिक है। जब मैं ट्वेल्थ का क्लास लेता हूँ, आपको मालूम है कि मैं बहुत मेहनत करके, बहुत एफर्ट लगा के टेंथ के बच्चों के लिए भी क्लास इसलिए प्रोवाइड करा रहा हूँ ताकि मैं उस पीड़ा को समझता हूँ कि जब स्टूडेंट ट्वेल्थ में होता है और उनको मैं जब पूछता हूँ कि बेटा आप तो टेंथ क्लास में ऐसा पढ़ के आए होगे, तो 80-90% स्टूडेंट का जवाब होता है पढ़ा तो है सर लेकिन समझ में अच्छे से नहीं आया है, तो मुझे बड़ा तकलीफ होता है। तो मैं चाहता हूं कि मैं एक ऐसा स्टूडेंट तैयार करूं नाइन्थ क्लास से ही, नाइन्थ के भी सारे वीडियो मैं डालूंगा अभी, नाइन्थ क्लास से ही मैं एक ऐसा स्टूडेंट तैयार करूं जो इलेवन ट्वेल्थ के जाते तक कंप्लीटली अपने सब्जेक्ट के बेसिक चीज़ों पर फुल कमांड कर ले वो, ताकि उनको पढ़ाने में मुझे भी मज़ा आए और उनको मेरे से पढ़ने में भी मज़ा आए। इसलिए हम नाइन्थ क्लास से बेस्ट तैयार करने के लिए मेहनत कर रहे हैं आपके साथ। तो आप कोशिश करो कि चीज़ों को बहुत अच्छे से समझो और फ्यूचर में उस लेवल पर फिर आप इम्प्रूव करो। ओके, तो ये पहला रूल हुआ। अब दूसरा रूल मैंने अभी आपको बताया था कि यदि वो फोकस से होके जाते हुए प्रतीत हो, जैसे हमें बोला था कि फोकस से, तो मान लो कोई प्रकाश की किरण फोकस को टारगेट करके आए, फोकस को टारगेट करके आए मतलब इधर इसका द्वितीय मुख्य फोकस है, तो ये फोकस के तरफ जाने के लिए आए, मैं इसको यहाँ से फोकस की तरफ ले जाता हूँ, डाटेड कर देता हूँ, that means आगे ये फोकस को टारगेट करके आए इस तरह से, मतलब इसके फोकस की तरफ आ रहा हो तो वो क्या होता है, अपवर्तन के पश्चात, वास्तव में अपवर्तन के बाद फोकस में ना जाके वो क्या हो जाता है, देखो सभी प्रकाश की किरणें फैल रही हैं, आ कहीं और रही हैं लेकिन चली कहीं और जा रही हैं। तो जो प्रकाश की किरणें फोकस, द्वितीय मुख्य फोकस की दिशा में आती हैं, वो अपवर्तन के पश्चात तो फोकस के तरफ ना जाके मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाती हैं। ये दूसरा रूल है, ग्रीन वाला पहला है।
ग्रीन वाला क्या है, पहला है, ये है। और तीसरा रूल दोनों के लिए कॉमन होता है। तीसरा रूल क्या कहता है कि जो प्रकाश की किरणें ऑप्टिकल सेंटर से जाती हैं, मतलब इसके प्रकाश केंद्र से होकर जाती हैं, वो प्रकाश की किरणें सीधी सीधी निकल जाती हैं। तो ये कहलाता है थर्ड रूल। और ये प्रकाश की किरणें जो प्रकाश केंद्र से होकर जाती हैं वह सीधी निकल जाती है। तो ये तीन रूल उत्तल के और तीन रूल अवतल के, ये आपको अच्छे से तैयार रहना चाहिए, तभी आप प्रतिबिंब बना पाओगे, नहीं तो नहीं बना पाओगे। ओके, तो ये है प्रतिबिंब रचना के नियम। तो मैं समझता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से प्रतिबिंब बनाना है। अभी तो मैं आपको प्रतिबिंब बना के बताऊंगा भी, तब और ये अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं चिन्ह परिपाटी। चिन्ह परिपाटी जो कि हमको जानना बहुत जरूरी है और इसको एक तरह से अब रिवीजन हो रहा है। परावर्तन में जो आपने चिन्ह परिपाटी पढ़ा, चिन्ह परिपाटी नहीं बदलता। चिन्ह परिपाटी चाहे लेंस हो चाहे दर्पण हो, सेम टू सेम होगा। और यहां पर मैं लिख भी देता हूं ब्रैकेट में कि यहां पर परावर्तन की तरह, परावर्तन के जैसे, जैसे परावर्तन में हमने पढ़ाया आपको, वही क्या है यहां पर भी होगा। तो चिन्ह परिपाटी यहां पर मैं एक बार एक्सप्लेन जरूर कर देता हूं, लेकिन ध्यान में रखना कि यह रिवीजन करा रहा हूं, इसको पढ़ाने का जरूरत नहीं है, लेकिन एक बार मैं आपको याद दिला दूं ताकि आपको रिवाइज हो जाए। हालांकि आपने परावर्तन में यह सब पढ़ा हुआ है, चलिए फिर भी हम एक बार आपको इसको रिवाइज करा देते हैं, लेकिन पूरे रूल को लिखेंगे नहीं, परावर्तन में पूरा रूल को लिखा हुआ है। देखो पहला रूल क्या है कि सभी डिस्टेंस यहाँ पर ऑप्टिकल सेंटर से मेजर किया जाएगा, सभी क्या होगा, प्रकाश केंद्र से मापा जाएगा। दूसरी बात क्या है कि आपतित किरण की दिशा में मापी गई दूरियों को, मतलब इस दिशा में, ये आपतित किरण की दिशा है, ये आपतित किरण की दिशा है, ये आपतित किरण के विपरीत दिशा है, ये मुख्य अक्ष के ऊपर, ये मुख्य अक्ष के नीचे, ये सब मैं आपको बता देता हूँ। तो जिस दूरी को, जिस दूरी को हम क्या करेंगे, ये ध्रुव से आपतित किरण की ओर नापेंगे। ये ध्रुव से जब हम इसको आपतित किरण की ओर नापेंगे, देखें ये आपतित किरण की दिशा है, क्योंकि प्रकाश की किरणें इधर से आपतित होती हैं। ये प्रकाश की किरणें वस्तु को हमेशा लेंस के बाईं ओर रखा जाएगा, वस्तु हमेशा लेंस के बाईं ओर रखा जाएगा। तो लेंस के बाद जो दाएं ओर का डिस्टेंस है इसको हम पॉजिटिव लेंगे और लेंस के बाईं ओर जो लेंगे उसको हम निगेटिव लेंगे। सीधा सीधा आप ऐसे याद रखो कि लेंस के दाईं ओर को धनात्मक लेंगे और लेंस के बाईं ओर को ऋणात्मक लेंगे। मुख्य अक्ष के ऊपर को धनात्मक लेंगे, ऐसा दर्पण में भी करते थे, और मुख्य अक्ष के नीचे को हम क्या लेंगे, ऋणात्मक लेंगे, इस प्रकार से। तो ये इसके चिन्ह परिपाटी है, ये कहलाता है चिन्ह परिपाटी, साइन कन्वेंशन। ओके, अब हम यहाँ पर देखें कि इससे प्रतिबिंब बनता कैसे है। तो हम दो तरीके से हम इसको पढ़ेंगे। उत्तल लेंस से प्रतिबिंबों का बनना, पहले उत्तल लेंस से पढ़ेंगे फिर अवतल लेंस से पढ़ेंगे, दोनों लेंस से हम यहाँ पर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर आपको चार्ट ये प्रोवाइड कराया गया है, देखो उत्तल लेंस से प्रतिबिंबों का बनना, formation of images by a convex lens, ठीक है। तो ये चार्ट आपको प्रिपेयर रहेगा तो दो मिनट का काम है, और चार्ट प्रिपेयर नहीं रहेगा तो आप सोचते बैठे रहोगे। तो यहाँ पर चार्ट में हमने लिखा है वस्तु की स्थिति, वस्तु जब अनंत हो, एक चीज ध्यान में रखना, यहाँ पर उत्तल लेंस तो दर्पण के साथ हम इसकी तुलना करें तो अवतल दर्पण में सात कंडीशन था और उत्तल दर्पण में एक था। इसीलिए मैं अपने लेक्चर स्टार्ट करने के पहले बोला कि भाई अपवर्तन पढ़ने से पहले आप परावर्तन को बहुत अच्छे से तैयार कर लो। यदि इस वीडियो को जो स्टूडेंट पढ़ रहा है और वो यदि परावर्तन नहीं पढ़ा है, इसके पहले हम पार्ट वन में परावर्तन आपको पढ़ा चुके हैं, तो यदि वो परावर्तन नहीं पढ़ा है तो मेरा सजेशन है कि पहले परावर्तन को अच्छा से करे, तो अपवर्तन तो आपको ऐसे ही तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो वस्तु जब अनंत पर हो तो प्रतिबिंब फोकस पर बनता है, बहुत छोटा बनता है, बिंदु आकार का, वास्तविक और उल्टा बनता है। टू एफ के बाहर हो, यदि वस्तु टू एफ के बाहर हो तो एफ और टू एफ के बीच में बनता है, टू एफ मतलब उसका फोकस डिस्टेंस का डबल, और छोटा बनता है और वास्तविक और उल्टा बनता है। टू एफ पर हो तो टू एफ पर ही बनता है, जैसे दर्पण में सी पर हो तो सी पर ही बनता है, वस्तु के बराबर बनता है, वास्तविक और उल्टा बनता है। चौथा कंडीशन, एफ और टू एफ के बीच हो तो टू एफ के बाहर बनता है, बड़ा और विवर्धित बनता है, वास्तविक और उल्टा बनता है। फोकस पर हो तो अनंत पर बनता है, अत्यधिक बड़ा बनता है, वास्तविक उल्टा। ये छठवां सबसे अलग है, जैसे दर्पण में था, फोकस के भीतर प्रकाश केंद्र और के बीच में हो तो वस्तु की ओर बनेगा, बड़ा बनेगा। अब ये आभासी और सीधा बनता है, बाकी सब के सब वास्तविक और उल्टा है और छठवां में आभासी और सीधा है। तो ये चार्ट आप प्रिपेयर कर लो, ठीक है। इस चार्ट का आप स्क्रीनशॉट करके रखो, नोट्स में बनाओ, और उसके बाद जब ये चार्ट आपका तैयार हो जाएगा तो प्रतिबिंब कैसे बनाते हैं इसको मैं लाइन से आपको एक एक करके बताते जा रहा हूँ, ठीक है। तो शुरू के एक दो तो बहुत आसान है, जो एक एक लाइन में बन जाएंगे, फिर भी मैं सबको बता रहा हूँ। सबसे पहला प्रतिबिंब जब वस्तु कहाँ हो, अनंत पर, वस्तु अनंत पर हो तो मैं आपको फटाफट इसको बना रहा हूँ, आपकी भी अच्छी प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है। मेरा प्रैक्टिस से काम नहीं चलेगा ना, मेरा प्रैक्टिस तो बढ़िया है, मेरा को एग्जाम में नहीं बैठना है। कई बार क्या होता है स्टूडेंट, जब मैं चित्र बनाते रहता हूँ, बड़े मज़े से उसको देखते रहते हैं, सोफा में बैठ के आराम से लेटे लेटे देखते रहते हैं, मज़ा आते रहता है, क्या बढ़िया पढ़ा रहे हैं सर। तो ऐसा काम नहीं चलेगा। जब तक आप पेंसिल स्केल लेके खुद प्रैक्टिस नहीं करोगे इस वीडियो को देखने के बाद, तब तक वो आपका नॉलेज जीरो रहेगा। मेरे बनाने से कुछ नहीं होना, मैं जितने बार पढ़ाऊंगा उतना मेरा स्किल डेवलप होगा, आपका नहीं होगा, ठीक है। वो एक कहावत है ना कि स्वर्ग देखना है तो खुद को मरना पड़ता है। बोलते हैं ना कि मान लो मेरे को स्वर्ग देखने की इच्छा है तो मेरा पड़ोसी मरे और मेरे को स्वर्ग दिखे ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, उसके लिए मुझे ही मरना पड़ेगा। That means यदि आपको रिजल्ट चाहिए तो आपको करना पड़ेगा। टीचर बहुत अच्छा पढ़ा दिया, टीचर ने बहुत अच्छा से फिगर बना दिया, तो आपका भी बन जाएगा? नहीं बनेगा। इसलिए आपको प्रैक्टिस करना है। ये बात मैं इतना जोर दे के इसलिए बोल रहा हूँ, इतने साल के एक्सपीरियंस मैंने देखा है, मैं सिखाता हूँ तो बच्चे हाँ सर हाँ सर बहुत अच्छा समझ में आ गया, लेकिन बनाओ तो सीधा लाइन नहीं खींचा रहा है। तो भैया प्रैक्टिस कर लेना, ये मेरा संदेश है, समझ गए। तो ये पहला वाला तो बहुत आसान है, देखो अब इसमें बहुत आसानी से फिगर बन जाता है। ये प्रकाश वस्तु अनंत में है तो प्रकाश की किरणों को हमने मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित कर दिया, और आपको मालूम है कि फोकस में मिलेंगे, अभी मैं समझाया हूँ। तो सीधा सीधा इसका मतलब है कि जब प्रकाश, जब वस्तु अनंत में हो तो सभी प्रकाश की किरणें फोकस पर बनती हैं और यहाँ पर इमेज बन जाता है, इमेज मतलब प्रतिबिंब ना, और ये बिंदु के आकार का बन जाता है, और कहाँ पर बन जाता है, फोकस में बन जाता है। तो वस्तु जब अनंत पर हो तो प्रतिबिंब फोकस पर बनता है, और पहला वाला बहुत आसान है, ठीक है। चलिए एक एक करके इसके फिगर थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होते जाएंगे, बाकी कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं, प्रैक्टिस, ओनली प्रैक्टिस। दूसरा है अनंत और टू एफ के बीच, बार बार प्रैक्टिस का लाइफ में कोई ऑप्शन नहीं है ना, ध्यान रखना, बार बार प्रैक्टिस करो इसको। तो इन्फिनिटी और टू एफ के बीच में हो तो इन्फिनिटी और टू एफ के बीच में कैसे बनेगा, देखो जब अनंत और टू एफ के बीच में हो तो इस प्रकार से बनेगा। अब अनंत और टू एफ के बीच में वस्तु हो, बना दो भाई वस्तु कहीं पर, चलो ये अनंत और टू एफ के बीच का वस्तु है, ये ये हमने बना दिया। अब इससे प्रकाश के आपतित किए, ठीक है। चलो प्रकाश के किरणें इसे आपतित करें, येलो कलर का प्रकाश मैं आपतित कर दिया सपोज, ये मुख्य अक्ष के समानांतर किया, ये फोकस से होके चली गई। दूसरी प्रकाश की किरण को मैं प्रकाश केंद्र से होके लेके गया, ये इस तरह से हुआ। देखो पहली प्रकाश की किरण को अब यहाँ पर इसका प्रतिबिंब बन गया, प्रतिबिंब को भी बना ही देता हूं मैं। अरे बहुत आसान है, बस प्रैक्टिस होना चाहिए। ये देखो क्या क्या हुआ है, ध्यान देना। ए बी वस्तु है, मुख्य अक्ष के समानांतर प्रकाश की किरणें फोकस से होकर चली गई, ये फोकस से चली गई। दूसरी प्रकाश की किरण प्रकाश केंद्र से होकर चली गई, सीधी निकल गई। दोनों एक दूसरे को यहाँ पर काटते हैं तो ए डैश बी डैश इसका प्रतिबिंब बन गया। अब ये क्या है, एफ और टू एफ के बीच बनेगा, तो यहाँ पर लिख दो टू एफ। अब चार्ट में देखो, जब वस्तु कहाँ पर हो, यहाँ पर मैंने लिखा है सपोज टू एफ, ये तो वस्तु जब टू एफ के बाहर हो तो प्रतिबिंब छोटा बनता है, एफ और टू एफ के बीच बनता है। चार्ट देखो, जब वस्तु टू एफ के बाहर होता है तो एफ और टू एफ के बीच प्रतिबिंब बनता है, छोटा बनता है, और वास्तव में काटा है इसलिए वास्तविक बनता है, और वास्तविक हमेशा उल्टा होता है। तो बन गया ये। अब यहाँ पर एक्सप्लेनेशन लिखने का जरूरत नहीं है, पूरा चार्ट में है, मैं केवल आपको प्रैक्टिस करके दिखा रहा हूँ कि बनाना कैसे है। तो इस तरह से ये बनेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट हम देखें, नेक्स्ट कंडीशन क्या है, तीसरा कंडीशन ना, तीसरा कंडीशन क्या है, दूसरा था ना ये, हम्म तीसरा कहां पर? टू एफ पर। अब वस्तु कहां पर होगा? टू एफ पर होगा। चलो बना लो लेंस, ये हमने लेंस बना लिया। बराबर जो जो चीज़ मैं यहाँ शो कर रहा हूँ आपको सबको बराबर शो करना है, ध्यान रखना। अब हमने वस्तु को टू एफ में रखा है, ये वस्तु टू एफ, अरे वस्तु यहाँ पर टू एफ पर है ये। अब प्रतिबिंब भी टू एफ पर बनाना है तो एक प्रकाश की किरण को मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष के देखो इससे जो ले जाते हैं प्रकाश केंद्र से, उसमें हमारी आज़ादी नहीं होती, इसलिए हम उसको सीधा खींच देते हैं। पहले ये ये खींच दिया। दूसरी प्रकाश मुख्य अक्ष के समानांतर ले जाओ। अब इसको ऐसा कटाओ कि इतना ही बड़ा प्रतिबिंब बने, वो तो हमारे हाथ में है, इतना ही बड़ा लगभग बने ऐसे अंदाज से, कोई जरूरी नहीं कि नापना नहीं उसको। ये अब यहाँ पर इमेज बन गया, क्योंकि ये सांकेतिक चित्र है, ये इमेज बन गया। अब देखो जितना बड़ा वस्तु उतने बड़ा इमेज बना है। बहुत आसान है, ओनली प्रैक्टिस। बार बार एक ही वर्ड मैं रिपीट कर रहा हूं, सुन रहे हो ना, प्रैक्टिस। ए बी वस्तु है, मुख्य अक्ष के समानांतर आती है, वो फोकस से होके चली गई, ये चली गई। दूसरी प्रकाश की किरणें प्रकाश केंद्र से होकर जाती है, सीधी चली गई। ये दोनों एक दूसरे को काटे, कहाँ पर काटे? तो टू एफ पर काटे। तो जब वस्तु टू एफ पर होता है तो प्रतिबिंब भी कहाँ पर बनता है? टू एफ पर बनता है। देखो जितना बड़ा वस्तु होता है उतना ही बड़ा प्रतिबिंब बनता है। ये मैंने अंदाज से बनाया है, फिर भी परफेक्ट बना हुआ है। देखो आ गई बात समझ में। तो प्रैक्टिस करोगे तो आप मेरे से भी फास्ट बना लोगे। जितने तेजी से मैं बना रहा हूं उससे ज़्यादा फास्ट आप बना लोगे प्रैक्टिस करोगे तो। और प्रैक्टिस नहीं करोगे तो लेके बैठे रहोगे बार बार, इरेजर घिस जाएगा। <laughs> इरेजर इरेजर आपका घिस जाएगा मिटाते मिटाते, फिर मिटाया फिर मिटाया फिर खींचा। एक्चुअल में इरेजर छूने का जरूरत नहीं पड़ना चाहिए। यदि प्रैक्टिस हो तो पेंसिल पकड़ो और एक बार में ड्रा, इरेजर का तो जरूरत ही नहीं पड़ना चाहिए। ओके, इरेजर का मतलब मिस्टेक को सुधारना, मिस्टेक ही मत करो। इसके बाद देखो, चलो ये तो बाद में बताऊंगा, सॉरी अभी तो तीन ही हुआ ना। चलो चौथा, अब थोड़ा सा चौथा में थोड़ा डिफिकल्ट होते जाएंगे अपन। अब रख रहे हैं टू एफ और एफ के बीच में, टू और एफ के बीच में वस्तु को रखेंगे तो कैसे बनेगा देखो। टू एफ और एफ के बीच में जब वस्तु को हम रखेंगे, लेंस को तो मैं ब्लू कलर से ही बना रहा हूँ। चलो भाई, ये हुआ हमारा लेंस और ये डिवाइडिंग लाइन इसका, और ये इसका मुख्य अक्ष, ये हुआ इसका मुख्य अक्ष। चलो अब वस्तु बना दें। वस्तु हमने बना दिया किसके बीच में, टू एफ और नाम बाद में लिखेंगे। ये बना दिया टू एफ और एफ के बीच में, ये एफ इधर है, टू एफ इधर है। एक प्रकाश की किरण को तो आप बिल्कुल बिना सोचे सीधा ले जाओ कहाँ से, प्रकाश केंद्र से, ठीक है। चलो तो आप इसको प्रकाश केंद्र से ले जाओ, ले जाओ दूर तक, ऐसा। दूसरी प्रकाश किरण को मुख्य अक्ष के समानांतर मोड़ना आपके हाथ में है, बड़ा बनाना है, चार्ट तो याद रहना चाहिए ना, बड़ा बनाना है, बड़ा बना दिया, दूर में कटाऊंगा तब तो बड़ा बनेगा। ये इसका यहाँ पर प्रतिबिंब बनाना है, ये प्रतिबिंब बना, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ए बी, ए बी वस्तु है और ये जो है ए डैश बी डैश इसका प्रतिबिंब है। वस्तु कहाँ पर है? यहाँ पर है वस्तु टू एफ और एफ के बीच में, ये टू एफ है और ये एफ है। इमेज कहाँ पर बनना है तो ये देखो, ये तो फोकस से गया है, फोकस लिखना ही पड़ेगा। यहाँ पर मैं लिख दिया टू एफ, तो टू एफ और अनंत के बीच में। आप चार्ट में देख लो कि कौन कहाँ होता है, चार्ट में देख लो आप। चौथा पोजीशन क्या बोलता है, चौथा पोजीशन में एफ और टू एफ के बीच में हो तो टू एफ के बाहर बना, बड़ा बना, वास्तविक और उल्टा बना। देखो टू एफ के बाहर बना, टू एफ के बाहर, इस प्रकार से ये चित्र बनेगा, ठीक है। जो चौथा कंडीशन में फिगर इस तरह से बनेगा। क्लियर आपको? अब हम पांचवा कंडीशन देखते हैं, जब वो फोकस में आ जाता है। ये तो बहुत आसान है, जब फोकस में आ जाता है तो क्या बनता है। फिफ्थ कंडीशन एफ पर, एफ पर, एफ पर क्या हो जाएगा? देखो अब वस्तु यदि एफ पर हो तो क्या होगा, ये एफ पर है, एफ पर जब वस्तु होता है तो पहला प्रकाश की किरण तो हम आपतित कर दिए, कहाँ से, प्रकाश केंद्र वाला तो छोड़ना ही नहीं है ये, दूसरा ये कर दिए मुख्य अक्ष के समानांतर। अब क्या करो, इसको इस तरह से आप इसके पास ले जाते हुए छोड़ दो, बस ये सबसे आसान चित्र है, पास ले जाते हुए छोड़ दो। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब आप थोड़ा ध्यान से समझना। ए जो ए बी वस्तु था जो कहाँ पर है, एफ पर है, तो एक प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समानांतर गया और एफ से होके चला गया, दूसरा प्रकाश केंद्र से होकर चला गया, लेकिन दोनों एक दूसरे को काट नहीं रहे हैं, आगे जाके कहीं पर काटेंगे, इसलिए माना जाता है कि अनंत पर प्रतिबिंब बनाएगा। तो दोनों प्रकाश की किरणों को एक दूसरे के पास लाते हुए हमको छोड़ देना है, एक दूसरे के पास लाते हुए हमको छोड़ देना है, तो ये एफ पर वाला इमेज बनेगा। क्लियर। अब मैं आपको जो छठवां बता रहा हूं, तो छठवां के बारे में एक बात बता दूं, पूरे पांचों एक तरफ और ये छठवां अकेले एक तरफ, कहां पर, एफ और ओ के बीच। यही एग्जाम में आता है, यही सब कुछ है, पूरे उत्तल लेंस में सबसे इंपॉर्टेंट है, फ्यूचर में यही काम का है, सब कुछ यही है और कठिन है।
तो मेरे स्टेप को ध्यान से आप देखते रहना, नहीं तो फिर बहुत परेशानी होगी कि कैसे कैसे स्टेप से मैं इसको बना रहा हूं। तो देखते जाओ मैं किसको कैसे पहले बनाया। पहले मैं क्या करता हूं, हमेशा पहले मैं हमेशा एक लेंस बनाता हूं। ये मैंने एक लेंस बना लिया। लेंस बनाने के बाद क्या करता हूं, इसके बीच के डिवाइडिंग लाइन को शो करता हूं ऐसा। फिर क्या करता हूं, फिर मैं एक मुख्य अक्ष बनाता हूं, है ना। तो ये मैंने एक मुख्य अक्ष बना दिया ऐसा। अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पर वस्तु बनाता हूं। तो चलो एक वस्तु बना दिए, और वस्तु का पोजीशन चूंकि हम एफ और ओ के बीच में आ गए हैं तो पास में बना दिए, ऐसा पास में छोटा सा वस्तु बना दिए। इतना काम आप पहले कर लोगे। दूसरा काम आप क्या करोगे, ध्यान से सुनना। दूसरे काम में आपको करना है, ये प्रकाश की किरण आपको यहाँ से प्रकाश केंद्र से होके लेके जाना है ऐसा, और सेम टाइम में बिना पेंसिल उठाए, मुझे तो उठाना पड़ रहा है, आप बिना पेंसिल उठाए उसको इस तरह से पीछे बढ़ा दोगे सेम टाइम में, उसी समय। सुन लो मैं क्या बोला, जो प्रकाश किरणें ऑप्टिकल सेंटर से लेके जाओगे प्रकाश केंद्र से सीधा, उसी टाइम उसको पीछे बढ़ा देना। ऐसा क्यों किया, थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा। इसके बाद दूसरी प्रकाश की किरण लो और दूसरी प्रकाश की किरण को क्या करो, मुख्य अक्ष के समानांतर करो, और समानांतर करने के बाद आप फिर क्या करो, इस पॉइंट से उसको मिलाओ, इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला दो ऐसे, और उसके बाद उस लाइन को आगे बढ़ाओ। टेक्निक है, पूरा टेक्निक है बनाने का, इसको आगे बढ़ा दो ऐसा। अब यहां पर आप क्या देख रहे हो, अब यहां पर आप ये देख रहे हो कि दोनों पीछे बढ़ाने पर एक दूसरे को काट रहे हैं, ये दोनों पीछे बढ़ाने पर एक दूसरे को काट रहे हैं। तो यहां पर आप समझ गए होंगे कि ए बी, ए बी क्या है, वस्तु है, और ए डैश बी डैश उसका प्रतिबिंब है, जो कि कैसे बना है, जो प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समानांतर जाती है वो फोकस से होकर चली गई भाई, जो प्रकाश केंद्र से जाती है वो सीधी चली गई। अब दोनों प्रकाश की किरणें एक दूसरे को नहीं काट रही हैं, दोनों आगे चल के फैल रही हैं। दोनों प्रकाश किरणें फैल, तो आगे जो प्रकाश की किरणें फैलेंगी वो एक दूसरे को नहीं काटेंगी, इसलिए हमने क्या किया, दोनों को पीछे बढ़ाया। तो दोनों पीछे बढ़ाने पर, पर एक दूसरे को यहाँ पर काटते हैं, इसलिए ये जो पॉइंट है वो क्या बनेगा, इसका प्रतिबिंब बनेगा ए डैश बी डैश। तो देखो ये छठवां पोजीशन, और चार्ट में देखो, चार्ट में हमने क्या लिखा है, छठवां पोजीशन में चार्ट में हमने लिखाया है, देखो यहाँ पर कि प्रकाश केंद्र के बीच में हो तो वस्तु की ओर, प्रतिबिंब जिधर वस्तु हो उधर ही बना है, बड़ा बना है, आभासी और सीधा बना हुआ है, बना है वस्तु की ओर बना है, वस्तु की ओर बना है, बहुत बड़ा है, आभासी और सीधा है। तो चार्ट में पूरी इसकी प्रॉपर्टी लिखी हुई है। ये हो गया सिक्स पोजीशन, ये सिक्स पोजीशन हो गया अवतल लेंस के, सॉरी उत्तल लेंस के। ये सिक्स पोजीशन किसके हो गए, उत्तल लेंस के। अब अवतल लेंस का एक पोजीशन होता है या दो भी कहते हैं, दोनों एक ही है, जबरदस्ती उसको दो कर देते हैं, वास्तव में उसका एक पोजीशन है, ठीक है। चलिए तो अब हम देखते हैं अवतल लेंस से प्रतिबिंब का बनना। अवतल लेंस से प्रतिबिंब का बनना, तो इसके लिए पहले भाई हम अवतल लेंस बना लें। चलिए तो हम एक अवतल लेंस बना लें। इसके लिए सबसे पहले ये मैं एक अवतल लेंस बना रहा हूं। यहां पर देखो एक अवतल लेंस है और ये जो अवतल लेंस है इस तरह से इसका जो डिवाइडिंग लाइन है ये बीचों बीच ऐसा, और इसका मुख्य अक्ष, ये इसका मुख्य अक्ष है। अब होता क्या है, इसके सामने हमने वस्तु रख दिया, इसका कोई पोजीशन नहीं, इसका सीधा सीधा पोजीशन होता है लेंस के सामने। लेंस के सामने एक वस्तु रख दिया, ये लेंस के सामने वस्तु है। ध्यान से समझना, एक प्रकाश की किरण को मैं इसके प्रकाश केंद्र से लेके पार कर दिया, दूसरा मुख्य अक्ष के समानांतर लिया। अब ये प्रकाश की किरणें क्या होती हैं, फैलती हैं, तो हमने इसको इधर फैला दिया। अब इसको हम पीछे बढ़ाए, इसी को हम क्या किए, पीछे बढ़ाए ऐसा। तो पीछे बढ़ाने पर पहले प्रकाश की किरण को ये यहां पर काटती है, ये काटती है पहले प्रकाश की किरण को, ये इसका प्रतिबिंब बनेगा। अब इसकी विशेषता देखो, ए बी वस्तु है और ए डैश बी डैश प्रतिबिंब है, इस प्रकार से प्रतिबिंब बना है, हमेशा ऐसी प्रतिबिंब बनेगा। तो यहां पर होता क्या है, प्रतिबिंब की विशेषता क्या है, इमेज जो होता है यहां पर, यहां पर जो प्रतिबिंब है इसकी विशेषता को मैं लिख रहा हूं, चार्ट इसका बना नहीं है, बनाने की जरूरत नहीं है। प्रतिबिंब क्या क्या विशेषता है, पहला वस्तु से छोटा या वस्तु की ओर, पहले तो किधर बनेगा, ये वस्तु की ओर बनेगा। दूसरा क्या बनेगा, वस्तु से छोटा बनेगा। तीसरा क्या है, आभासी बनेगा, और आभासी बनने के कारण वो सीधा बनेगा, सीधा बनेगा। ये इतना इसका प्रॉपर्टी है। पहला प्रॉपर्टी वस्तु की ओर बनेगा, देखो ये वस्तु है तो वस्तु की ओर बना। दूसरा वस्तु से छोटा, देखो ये वस्तु है और ये उससे छोटा बना। तीसरा आभासी है क्योंकि ये सीधा है। तो ऐसा बनेगा अवतल लेंस से प्रतिबिंब का बनना। तो ये हुआ हमारा प्रतिबिंब रचना। अब इस चैप्टर में कुछ छोटे छोटे फार्मूला हैं जिनको डिराइव नहीं करना है, मैं सीधा आपको फार्मूला पर पढ़ा रहा हूं, लेकिन इन फार्मूलों को लेके मैं जो आपको न्यूमेरिकल्स का क्लास लूंगा उसमें परावर्तन और अपवर्तन के न्यूमेरिकल्स को एक साथ कराऊंगा। तो तीन पार्ट में आप प्रकाश को पढ़ोगे, पहला परावर्तन, दूसरा अपवर्तन, तीसरा इसका न्यूमेरिकल। उसके बाद मैं आपको वर्ण विक्षेपण को फिर अलग से पढ़ाऊंगा, ठीक है, कलरफुल वर्ड जिसको बोलते हैं, रंगीन दुनिया में लेके जाएंगे लास्ट में, ठीक है। चलिए अब हम देखें लेंस फार्मूला। ये लेंस फार्मूला है, इसको लेंस का सूत्र बोलते हैं। जैसे आप दर्पण सूत्र पढ़े वैसे ये लेंस फार्मूला है, लेंस का सूत्र है। और संकेत आपको पहले से पता है, फिर भी यहाँ पर मैं आपको बता दूं, एफ क्या है, फोकस दूरी है। एफ को कहते हैं फोकस दूरी।
यू को कहते हैं वस्तु की दूरी, लेंस से वस्तु की दूरी, और v को कहते हैं प्रतिबिंब की दूरी, इसको कहते हैं प्रतिबिंब की दूरी। तो फोकस दूरी, वस्तु की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी, यह कहलाता है क्या है, लेंस फार्मूला। तो लेंस फार्मूला आप इसको याद कर लेना। इसके न्यूमेरिकल्स मैं आपको कराऊंगा, यहां नहीं करा रहा हूं क्योंकि मेरा थ्योरी का लेक्चर है। इसके न्यूमेरिकल्स मैं आपको अलग से न्यूमेरिकल के क्लास में कराऊंगा। सर तो कुछ इसमें बताया नहीं, ऐसा मत समझना, उसके लिए स्पेशल क्लास हो। देखो किसी चीज को पर्टिकुलर उसी पर्पस के लिए पढ़ना ज्यादा अच्छा होता है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है रैखिक आवर्धन। रैखिक आवर्धन वहां पर भी पढ़े हो, दर्पण में भी वैसे यहां पर भी होता है, बस वहां माइनस होता है, यहां प्लस होता है। यहां पर आई वस्तु की दूरी है, वो प्रतिबिंब की दूरी है। बाकी संकेत मैं आपको पीछे बता चुका। आई क्या है, प्रतिबिंब की लंबाई, दूरी नहीं, प्रतिबिंब की लंबाई, ये प्रतिबिंब की लंबाई है। और ओ क्या है, वस्तु की लंबाई है, ये वस्तु की लंबाई है, ठीक है। तो आई प्रतिबिंब की लंबाई है, ओ वस्तु की लंबाई है, और इनका अनुपात जो होता है वो क्या कहलाता है, रैखिक आवर्धन कहलाता है, लीनियर मैग्निफिकेशन। इसको एम से हम प्रदर्शित करते हैं। ओके, क्लियर। तो ये फार्मूला आपको लर्न करना है। इसके बाद हमको देखना है लेंस की क्षमता। लेंस की क्षमता क्या होता है, लेंस का पावर है, बहुत इंपॉर्टेंट है। लेंस के पावर को हम पी से प्रदर्शित करते हैं, पी फॉर पावर। लेंस के क्षमता को हम पी से प्रदर्शित करते हैं और पी बराबर होता है एक बटे फोकस दूरी मीटर में, या P बराबर होता है सौ बटे एफ सेंटीमीटर में। ये लेंस की शक्ति का फार्मूला है और इसका मात्रक होता है dioptre. Dioptre is the unit of lens. ये डायोप्टर लेंस का यूनिट होता है। तो ये फार्मूला आप याद कर लोगे और इस पर न्यूमेरिकल ही होता है जिसको हम आगे आपको कराएंगे तो बताएंगे। ये लेंस का शक्ति कहलाता है। ओके, लेंस की शक्ति, ये फार्मूला आपको याद करना है बस। एक बटे फोकस दूरी को हम उसकी लेंस की शक्ति कहते हैं। नेक्स्ट है लेंसों का समूहन। लेंसों का समूहन क्या होता है, देखो इस पर भी न्यूमेरिकल्स बनते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। डेरिवेशन तो नहीं करना है, कॉन्सेप्ट समझना है। जैसे ये एक लेंस है, इसके बाद मान लो दूसरा लेंस है, ऐसे जब दो या दो से अधिक लेंस को जोड़ा जाता है तो दो या दो से अधिक लेंसों को जोड़ना ही लेंसों का क्या कहलाता है, समूहन। बस इनका प्रिंसिपल एक्सिस कॉमन होना चाहिए।
अब यहाँ पर होता क्या है कि मान लो पहले लेंस, मान लो पहले लेंस की फोकस दूरी, ये L1 लेंस है, ये L2 लेंस है, पहले लेंस की फोकस दूरी मान लो F1 है, दूसरे लेंस की फोकस दूरी मान लो F2 है, तो इनको जोड़ने के बाद इनकी जो कुल फोकस दूरी होती है वन अपान एफ, वो one upon F one plus one upon F two और तीसरा होता तो वन अपान एफ थ्री, ऐसा होता है। इस क्लास में आपको इसको डिराइव नहीं करना है, लेकिन फार्मूला को जानना है। यह कहलाता है क्या, लेंसों का समूहन। इसी को यदि हम शक्ति के रूप में लिखें इस फार्मूला को, मान लो हम इसको पावर के रूप में लिखें तो वन अपान एफ को पावर कहते हैं, तो P equal to P one plus P two. इस छोटे से फार्मूला से कई बार बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। इस छोटे से फार्मूला से कई बार बोर्ड एग्जाम में न्यूमेरिकल क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया अपवर्तन। अपवर्तन का टॉपिक यहाँ कंप्लीट होता है। तो पहले पार्ट में हमने आपको परावर्तन पढ़ाया, दूसरे में कंप्लीट अपवर्तन पढ़ाया। अब दोनों के कंबाइंड न्यूमेरिकल्स हम आपको नेक्स्ट क्लास में प्रोवाइड कराएंगे। ओके, तो आप यहाँ तक बहुत अच्छे से तैयार करो। थ्योरी में जब तक कमांड नहीं रहेगा, चीज़ों को आप अच्छे से नहीं समझोगे, तब तक न्यूमेरिकल्स नहीं बनेगा, और न्यूमेरिकल्स नहीं बनेगा मतलब आपको physics में अच्छा कमांड नहीं है। ओके, चलिए, तो यहाँ तक आपको अच्छे से तैयार करना है, बाकी नेक्स्ट क्लास में आपको हम न्यूमेरिकल्स कराएंगे। Okay, thank you, thank you so much.